हाय बच्चा, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते and welcome to Franklin biology classes. So जैसे कि आप जानते हैं, हमने अभी रिसेंटली हमारा लोकोमोशन एंड मूवमेंट वाला चैप्टर फिनिश किया, जिसका लास्ट क्लास था डिसऑर्डर्स ऑफ मस्कुलर सिस्टम, जिसमें हमने डिजीज़ को डिस्कस किया था एंड एनर्जी को कैसे सप्लाई किया जाता मसल कॉन्ट्रैक्शन के लिए बेटा, उस चीज़ को हमने एक्सप्लेन किया था। सो विद that आज हम एक नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं, a very important and a very interesting chapter, so which is neural control and coordination, ठीक है ना। तो इस चैप्टर से हम शुरू करते हैं आज। सबसे पहले समझने की कोशिश करते हैं कि क्यों इस चैप्टर का नाम न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन रखा गया, ठीक है ना। देखिए हमारी बॉडी के अंदर क्या होता है बेटा, सबसे पहले कोऑर्डिनेशन वर्ड का अगर मैं एक्सप्लेन करूं, कोऑर्डिनेशन वर्ड का मतलब क्या होता है। सो कोऑर्डिनेशन जो है बेटा, जब हम या जैसे आपकी टेक्स्ट बुक ने इसको एक्सप्लेन किया है, जब हम वर्ड कोऑर्डिनेशन यूज़ करते हैं ना, सो कोऑर्डिनेशन का मतलब होता है बेटा एक ऐसा प्रोसेस, ठीक है, एक ऐसा प्रोसेस बेटा जिसकी वजह से, थ्रू विच, जिसकी वजह से बेटा, ठीक है, दो या दो से ज़्यादा ऑर्गन्स, ठीक है, टू और मोर ऑर्गन्स बेटा इंटरेक्ट करते हैं आपस में एंड कॉम्प्लीमेंट करते हैं बेटा, and complement the functions of one another. ये डेफिनेशन किसका हो गया, कोऑर्डिनेशन का डेफिनेशन हो गया। मतलब कोऑर्डिनेशन का मतलब क्या होता था, कोऑर्डिनेशन बेटा एक ऐसे प्रोसेस को बोला जाता है जहाँ पे दो या दो से ऑर्गन्स, दो से ज़्यादा ऑर्गन्स बेटा आपस में मिल के काम करेंगे, और उनके आपस में मिल के काम करने का मकसद क्या है बेटा, कि वो एक दूसरे की काम में मदद करना चाहते हैं। कॉम्प्लीमेंट का मतलब यहाँ पे बेटा वो एक दूसरे की काम में, एक दूसरे की फंक्शन में बेटा क्या करना चाहते हैं, मदद करना चाहते हैं। So this kind of process बेटा, this is called as coordination. या अगर मैं अलग वेज में बोलूँ, मैं बता सकता हूँ, कोऑर्डिनेशन का मतलब होता है बेटा ऑर्गन्स का एक दूसरे के साथ एफिशिएंटली कोऑर्डिनेट करना, एफिशिएंटली काम करना बेटा, ताकि वो हमारी बॉडी के अंदर क्या कर सके बेटा, मिल के एक प्रोसेस को डेवलप कर सके या मिल के एक प्रोसेस को क्या कर सके बेटा, कंप्लीट कर सके, ठीक है। So this way of working together बेटा, it is called as coordination. अब हमारी बॉडी के अंदर बेटा कोऑर्डिनेशन का अगर एग्जाम्पल लिया जाए, जैसे आपकी एनसीईआरटी ने एक एग्जाम्पल दिया हुआ कोऑर्डिनेशन को समझने के लिए, ठीक है, तो वो क्या है, तो इसको मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे एनसीईआरटी के हिसाब से मैं चलता हूँ, जो एनसीईआरटी ने बोला है। हमारी बॉडी के अंदर क्या होता है बेटा, ऑर्गन्स एंड ऑर्गन सिस्टम्स हमारी बॉडी में जो है ना वो कोऑर्डिनेटेड वे में काम करते हैं, ताकि हमारी बॉडी में क्या मेंटेन रहे बेटा, बैलेंस मेंटेन रहे, ठीक है। और जिस बैलेंस को हम क्या बोलते हैं बेटा, जिसको हम होम्योस्टेसिस बोलते हैं, होम्योस्टेसिस का मतलब होता है बॉडी के अंदर बेटा बैलेंस मेंटेन करके रखना। और इस बैलेंस को मेंटेन करने का काम बहुत हद तक बेटा कौन करता है? हमारा नर्वस सिस्टम करता है। इसको कोऑर्डिनेट बहुत हद तक कौन करता है बेटा? हमारा नर्वस सिस्टम करता है। अब नर्वस सिस्टम ये कैसे कर पाता है, तो इसका एक एग्जाम्पल आपकी टेक्स्ट बुक में दिया है, तो उस एग्जाम्पल को मैं थोड़ा सा यहाँ पे एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। जैसे मान लो फॉर एग्जाम्पल हम एक फिजिकल एक्सरसाइज कर रहे हैं, ठीक है ना, तो एक फिजिकल एक्सरसाइज कर रहे हैं, आप दौड़ रहे हैं, आप क्लाइंबिंग कर रहे हैं, आप जिम कर रहे हैं या कोई और फिजिकल एक्सरसाइज कर रहे हैं। सो, जैसे हमारी बॉडी के अंदर बेटा एक फिजिकल एक्सरसाइज शुरू होता है, तो फिजिकल एक्सरसाइज के दौरान हमारी बॉडी को एनर्जी ज़्यादा से ज़्यादा चाहिए, because हम ऑलरेडी प्रीवियस चैप्टर में पढ़ चुके हैं बेटा, मसल को कॉन्ट्रैक्ट कराने के लिए एज वेल एज मसल को रिलैक्स कराने के लिए आपको क्या देना पड़ता है बेटा, एटीपी देना पड़ता है, याद आ रहा है ना। पावर स्ट्रोक के लिए एंड ब्रिज फॉर्मेशन के लिए आपको क्या लगता है बेटा, एटीपी लगता है। सो, जब आप कोई फिजिकल एक्सरसाइज करेंगे तो मतलब आप ज़्यादा से ज़्यादा मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करा रहे हैं या आप ज़्यादा से ज़्यादा मसल्स को यूज़ कर रहे हैं बेटा। So during this process automatically क्या हो जाता है कि आपकी बॉडी के अंदर बेटा, बॉडी में एनर्जी डिमांड क्या हो जाती है बेटा, एनर्जी डिमांड इंक्रीज हो जाती है, ठीक है ना। अभी एनर्जी डिमांड इंक्रीज हो क्यों हो रही है, ताकि हम किसको मेंटेन कर सके बेटा, for maintaining, for maintaining muscular activity है। सुन लीजिए इसको ध्यान से। सो, आप एक फिजिकल एक्सरसाइज कर रहे हैं बेटा, कोई एक्सरसाइज आप कर रहे हैं, अब एक्सरसाइज करते समय आपने मसल्स को यूज़ करना शुरू किया। अब जब मसल्स को यूज़ करना शुरू कर दिया आपने बेटा, तो इससे क्या हुआ, आपकी बॉडी के अंदर मसल्स को ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा एटीपी चाहिए बेटा। अब ये ज़्यादा से ज़्यादा एटीपी बनाने के लिए मसल्स को क्या करना पड़ेगा बेटा, एरोबिक रेस्पिरेशन करना पड़ेगा, because anaerobic से तो ज़्यादा एटीपी वो नहीं बना पाएंगी, तो उनको एरोबिक मोड में जाना पड़ेगा, ग्लाइकोलाइसिस एरोबिकली करना पड़ेगा, Krebs cycle and link reaction करना पड़ेगा, ताकि उनके पास कितना एटीपी आए, थर्टी एट एटीपी आए। तो इस वजह से बेटा हमें क्या करना पड़ता है, हमें अपनी बॉडी को सप्लाई करना पड़ता है बेटा मोर ऑक्सीजन, यानी सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन इंक्रीज हुआ बेटा, ठीक है। अब जैसे आपकी बॉडी को ज़्यादा ऑक्सीजन चाहिए या आपकी मसल्स को ज़्यादा ऑक्सीजन चाहिए बेटा, तो ज़्यादा ऑक्सीजन देने के लिए ऑटोमेटिकली क्या हो जाता है कि आपकी बॉडी के अंदर रेट ऑफ रेस्पिरेशन या रेट ऑफ ब्रीदिंग क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। रेट ऑफ रेस्पिरेशन या रेट ऑफ ब्रीदिंग क्या हो जाता है बेटा, इंक्रीज हो जाता है। समझ आया ना। अब अगर आपकी रेट ऑफ ब्रीदिंग इंक्रीज हो रही है, रेट ऑफ रेस्पिरेशन इंक्रीज हो रहा है, सो that means बेटा आपको बॉडी को जल्दी से जल्दी ऑक्सीजन पहुंचाना पड़ेगा, जल्दी से लंग्स को, लंग्स के अंदर बेटा आपको जल्दी से जल्दी ऑक्सीजन को ऐड करना पड़ेगा ब्लड में, या आपको ऑक्सीजनेशन जल्दी से जल्दी ब्लड का कराना पड़ेगा। सो अगर आप ब्लड की ऑक्सीजनेशन जल्दी कराना चाहते हैं, सो ऑटोमेटिकली बेटा आपको हार्ट रेट ठीक है ना, आपको heart rate and blood flow भी क्या करना पड़ेगा, इंक्रीज करना पड़ेगा बेटा। समझ आया ना? सो अगर आप इस पूरे मामले को ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे हो क्या रहा है बच्चा, इसको ध्यान से देखिए। इस एरिया में आप यूज़ कर रहे हैं किसको, मस्क्यूलर सिस्टम को यूज़ कर रहे हैं, है ना। एनर्जी डिमांड को बढ़ाने के लिए बेटा आपने अगेन किसको यूज़ किया बेटा, बिकॉज मस्कुलर सिस्टम ही काम कर रहा है ना, मस्कुलर सिस्टम। ऑक्सीजन को सप्लाई करने के लिए बेटा आप किसको यूज़ कर रहे हैं, आप ब्लड को यूज़ कर रहे हैं, आप लंग्स को यूज़ कर रहे हैं, ठीक है ना। रेट ऑफ रेस्पिरेशन बढ़ाने के लिए बेटा आप किन को यूज़ कर रहे हैं, लंग्स को यूज़ कर रहे हैं। हार्ट के ब्लड फ्लो को, बॉडी में हार्ट रेट बढ़ रही है बेटा, तो दैट मीन्स कौन यूज़ हो रहा है, सर्कुलेटरी सिस्टम यूज़ हो रहा है। सो, अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे बच्चा, just to increase the supply of oxygen, मतलब आपकी बॉडी में जस्ट ऑक्सीजन की सप्लाई को बढ़ाना था, सो ऑक्सीजन की सप्लाई को बढ़ाने के लिए आप मस्कुलर सिस्टम को मिला के काम करवा रहे हैं बेटा सर्कुलेटरी सिस्टम के साथ, सर्कुलेटरी सिस्टम को कोऑर्डिनेटेड वे में काम करा रहे हैं बेटा रेस्पिरेटरी सिस्टम के साथ, रेस्पिरेटरी सिस्टम बेटा अगेन कोऑर्डिनेटेड वे में काम किसके साथ कर रहा है, सर्कुलेटरी सिस्टम के साथ। सो ये सारे सिस्टम्स अगर आप यहाँ पे देखेंगे ना, muscle, lung, heart, blood vessel बेटा, they all are performing functions in a coordinated way, ताकि हमारी बॉडी को क्या मिल सके बेटा, proper energy, proper oxygen and proper muscle contraction मिल सके बेटा। सो ये सारा काम जो यहाँ पे चल रहा है ना कोऑर्डिनेटेड वे में, इस कोऑर्डिनेटेड वे में बेटा इस काम को कराने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है, इसको कराने के लिए बेटा ब्रेन रिस्पॉन्सिबल होता है एंड स्पाइनल कॉर्ड रिस्पॉन्सिबल होता है बेटा। समझ आया ना? सो एक तरीके से आप बता सकते हैं बेटा कि ब्रेन ने मसल को, लंग को, ब्लड वेसल को, हार्ट को बेटा क्या बोला कि आप सबको कोऑर्डिनेटेड वे में काम करना है, एक दूसरे की फंक्शन को मदद करना है, ताकि इस पर्सन को क्या मिल सके बेटा, फिजिकल एक्सरसाइज करते समय प्रॉपर ऑक्सीजन, प्रॉपर कॉन्ट्रैक्शन मिल सके। So this kind of situation अगर बॉडी में आपको देखने को मिले बेटा, इसी को हम क्या बोलते हैं, this is called as coordination. Because यहाँ पे कोऑर्डिनेशन के लिए रेस्पॉन्सिबल कौन है बेटा, नर्वस सिस्टम रेस्पॉन्सिबल है। So that is why this is called as neural control and coordination बेटा। समझ आया ना? एंड इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, जो आप यहाँ पे एग्जांपल देखें, this is called as exercise physiology बेटा। इसको हम क्या बोलते हैं बेटा, एक्सरसाइज फिजियोलॉजी बोलते हैं, ठीक है। सो आई होप ये आपको समझ आ गया बेटा, न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन कैसे काम करता है। अब हमारी बॉडी के अंदर just neural control and coordination नहीं होता है, हमारी बॉडी में बेटा कोऑर्डिनेशन के लिए दो अलग-अलग सिस्टम्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं। एक कोऑर्डिनेशन सिस्टम है बेटा NEURON यूज किया जाता है, दूसरे कोऑर्डिनेशन सिस्टम में बेटा हार्मोन यूज किया जाता है, ठीक है। जिस कोऑर्डिनेशन सिस्टम में न्यूरॉन्स को यूज किया जाता है that is called as neural control and Coordination बेटा। और जिस सिस्टम में बेटा हार्मोन्स को यूज़ किया जाता है this is called as chemical control and coordination. ठीक है, सो हमारी बॉडी के अंदर दो कोऑर्डिनेशन सिस्टम्स होते हैं बेटा। One is called as neural control and coordination, another is called as chemical control and coordination बेटा। समझ आया ना? अब न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन को बेटा चलाता है, इसको बेटा मेंटेन करके रखता है हमारा नर्वस सिस्टम, और इसको मेंटेन करके रखता है बेटा हमारा एंडोक्राइन सिस्टम बेटा। ठीक है, तो सबसे पहले हम किस पे जाएंगे, किसको समझने की कोशिश करेंगे, नर्वस सिस्टम को समझने की कोशिश करेंगे बेटा। ठीक है ना। सो ये आपको थोड़ा सा आइडिया लग गया कि कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन क्या होता है, कौन-कौन से कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन सिस्टम्स हमारी बॉडी में देखने को मिलते हैं बेटा। ये तो क्लियर हो गया बच्चा। ठीक है, अब अगर हम अपनी बॉडी के अंदर, ठीक है, ये आप ये एनसीईआरटी के लाइन से बेटा, ये आप बाद में पढ़ेंगे खुद, ठीक है, थोड़ा सा पॉज करके इन लाइंस को बाद में पढ़ लेना। अब अगर हम अपने न्यूरल सिस्टम की बात करें बेटा, हमारी बॉडी के अंदर न्यूरल सिस्टम की बात करें, ठीक है, पूरे एनिमल किंगडम की बात अगर मैं करूं, इन जनरल एनिमल किंगडम की बात करूं, सो इन जनरल बेटा एनिमल किंगडम के अंदर नर्वस सिस्टम की शुरुआत जो है ना वो हुई है सीलेंट्रेटा से। ठीक है, न्यूरल सिस्टम बेटा एनिमल्स के अंदर अलग-अलग तरीके का पाया जाता है। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे न्यूरल सिस्टम लिखूँ, ये भी एनसीईआरटी के लाइन है बेटा, तो थोड़ा सा समझ लेना इसको। न्यूरल सिस्टम की अगर हम बात करें, हर एक एनिमल के अंदर बेटा, चाहे वो सीलेंट्रेटा है या चाहे वो हम है, न्यूरल सिस्टम जो एनिमल्स का होता है बेटा वो स्पेशल सेल से बनता है, जो एनसीईआरटी ने लिखी है बेटा, जिनको हम न्यूरॉन्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सो नर्वस सिस्टम और neural system is made up of specialised cells, जिनको हम न्यूरॉन्स बोलते हैं। अब NEURON के अलावा और एक सेल होता है जो हम थोड़ी देर में देखेंगे, बट NEURON के लिए बेटा एनसीईआरटी ने क्या लिखा, इन्होंने लिखा न्यूरॉन्स जो होती है बेटा ये ऐसी सेल्स होती है हमारी बॉडी के अंदर जो कर सकती है डिटेक्ट, ठीक है, डिटेक्ट कर सकती है फर्स्ट चीज, रिसीव कर सकती है, ट्रांसमिट कर सकती है, ठीक है, किसको बेटा, डिफरेंट टाइप ऑफ स्टिमुलाई को। मतलब ऐसी सेल्स बेटा जिनके पास सलाहियत है कि वो एक स्टिमुलस को रिसीव कर सकती है, वो एक स्टिमुलस को डिटेक्ट कर सकती है, या उस स्टिमुलस को फिर बाद में बेटा ट्रांसफ़र कर सकती है, ब्रेन की तरफ ट्रांसफ़र करे या बॉडी की तरफ ट्रांसफ़र करे। ऐसी सेल्स जिनके पास ये एक्साइटेबल प्रॉपर्टी होती है, एक्साइटेबल प्रॉपर्टी मतलब they can detect, they can receive and they can transmit the stimuli बेटा, ऐसी सेल्स को हम क्या बोलते हैं, इसको हम न्यूरॉन्स बोलते हैं, ठीक है ना।
अब न्यूरल ऑर्गेनाइजेशन अगर हम देखें बेटा, ये इनवर्टिब्रेट्स के अंदर या लोअर एनिमल्स के अंदर बेटा सिंपल होता है, बट हायर एनिमल्स के अंदर बेटा थोड़ा एडवांस फॉर्म में पाया जाए। न्यूरल ऑर्गेनाइजेशन बहुत सिंपल होती है बेटा लोअर एनिमल्स के अंदर, या आप बोल सकते हैं बेटा इनवर्टिब्रेट्स के अंदर, जिसका हमने ऑलरेडी एनिमल किंगडम में एग्जाम्पल भी देखा था। जैसे मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल अगर मैं सीलेंट्रेटा की बात करूँ, आपकी बुक में लिखा है बेटा इनके बारे में, ठीक है। अगर हम सीलेंट्रेटा की बात करें तो सीलेंट्रेटा का नर्वस सिस्टम जो होता है ये सबसे सिंपलेस्ट नर्वस सिस्टम होता है, और इनके सिंपलेस्ट नर्वस सिस्टम को हम क्या बोलते हैं, this is called as diffused nerve net बेटा। इनके नर्वस सिस्टम को हम क्या बोलते हैं, डिफ्यूज्ड नर्व नेट बोलते हैं। वैसे ही बेटा अगर हम प्लेटीहेल्मिन्थ्स की बात करें, अगर हम प्लेटीहेल्मिन्थ्स की बात करें बेटा, सो प्लेटीहेल्मिन्थ्स के अंदर भी नर्वस सिस्टम होगा बेटा, ठीक है ना। और कैसा नर्वस सिस्टम होता है, लैडर लाइक या एच शेप्ड नर्वस सिस्टम होता है, एच शेप्ड नर्वस सिस्टम होता है, जो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं बेटा, याद आ रहा है। अब अगर हम बेटा निमेटोहेल्मिन्थ्स की बात करें, इनको भी हम पढ़ चुके हैं, निमेटीहेल्मिन्थ्स की बात करें, ठीक है ना। सो इनके नर्वस सिस्टम में बेटा सरकमफायरेंजियल रिंग पाई जाती थी, सरकमफायरेंजियल रिंग पाई जाती थी बेटा। और अगर हम बेटा लोअर इनवर्टिब्रेट्स की या लोअर एनिमल्स की बात करें, उनमें सबसे बेस्ट नर्वस सिस्टम किस में पाया जाता था, बेटर ऑर्गेनाइज्ड नर्वस सिस्टम किस में पाया जाता था, इंसेक्ट्स में पाया जाता था, ठीक है ना। जैसे आपकी बुक में भी लिखा है बेटा, तो इंसेक्ट के अंदर क्या होता है, बेटर ऑर्गेनाइज्ड नर्वस सिस्टम होता है, बेटर ऑर्गेनाइज्ड नर्वस सिस्टम होता है। और ये बेटर ऑर्गेनाइज्ड नर्वस सिस्टम का मतलब क्या होता है कि इनके अंदर बेटा नर्वस सिस्टम में आपको दो इंपॉर्टेंट चीज़ें मिलेंगी बेटा। The first one is called as brain, the second one is called as ganglia, ठीक है ना। सो ये थोड़ा बहुत दिया हुआ है बेटा आपके एनसीईआरटी में इसके बारे में। एंड सबसे बेस्ट एंड मोस्ट डेवलप्ड बेटा नर्वस सिस्टम किन के पास होता है, वो वर्टिब्रेट्स के पास होता है। क्लियर है। अब नर्वस सिस्टम बेटा किसी भी टाइप का हो, जैसे ये पैराग्राफ मैंने फिनिश करा, neural system of animals is composed of highly specialised cells, जिनको हम न्यूरॉन्स बोलते हैं, जो डिटेक्ट, रिसीव एंड ट्रांसमिट करती है डिफरेंट काइंड के स्टिमुलाई को। न्यूरल ऑर्गेनाइजेशन अगर देखा जाए ये बहुत सिंपल होती है बेटा लोअर इन्वर्टिब्रेट्स में। फॉर एग्जांपल अगर हम सीलेंट्रेट्स की बात करें, hydra is example of coelenterate, इनमें बेटा नर्व यूनिट पाया जाता है जिसको हम डिफ्यूज नर्वस सिस्टम बोलते हैं। नर्वस सिस्टम बेटा बेटर ऑर्गेनाइज्ड होता है इंसेक्ट्स में, जहाँ पे ब्रेन एंड गैंग्लिया पाए जाते हैं बेटा, और वर्टिब्रेट्स के अंदर मोर डेवलप्ड नर्वस सिस्टम पाया जाता है, ठीक है।
अब अगर हम नर्वस सिस्टम की बात करें बच्चा, तो नर्वस सिस्टम के अंदर हमको दो प्रकार की सेल्स देखने को मिलती है, ठीक है। न्यूरल सिस्टम जो होता है ये बना होता है हाईली स्पेशलाइज्ड सेल्स का बेटा, जिन हाईली स्पेशलाइज्ड सेल्स को मैं दो ग्रुप्स में क्लासीफाई कर सकता हूँ। तो हम सबसे पहले नर्वस सिस्टम को इधर से समझना शुरू करते हैं, ब्रेन when हम बाद में पढ़ेंगे। तो अगर हम नर्वस सिस्टम की बात करें तो हमारा पूरा नर्वस सिस्टम दो सेल्स का बना। ऑल्दो एनसीईआरटी ने एक सेल को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया है, दूसरे को ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दिया, बट दूसरी सेल भी उतनी ही इंपॉर्टेंट है जितना आपका NEURON इंपॉर्टेंट होता है। सो, अगर मैं इन जनरल यहाँ पे यूज़ करूँ वर्ड बेटा, हमारी बॉडी के अंदर जो नर्वस सिस्टम है बेटा, हमारी बॉडी में नर्वस सिस्टम के अंदर दो प्रकार की सेल्स पाई जाते हैं। दोनों सेल्स स्पेशलाइज्ड है, दोनों सेल्स हाईली इंपॉर्टेंट है हमारे लिए बेटा। तो इसमें से एक सेल को, जिसको मैंने यहाँ पे कलर में अलग से बनाया हुआ बेटा, ठीक है, इसका नाम भी मैं इसी कलर में लिख देता हूँ। सो this cell जो आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है, इसको हम क्या नाम देते हैं, this is called as NEURON बेटा। इस सेल को हम क्या बोलते हैं, this is called as NEURON, ठीक है, जिसका नाम आप बहुत बार सुन चुके हैं बेटा। तो पहला पॉइंट यही याद रखेंगे कि हमारे नर्वस सिस्टम के अंदर जो पहली इंपॉर्टेंट सेल है बेटा, ठीक है, जिसको हम डिस्कस करेंगे, so that is going to be NEURON. अब इसमें प्रॉपर्टीज़ क्या है वो हम थोड़ी देर बाद पता करेंगे। अब ये जो साइड में आपको दिखाई दे रहा है पूरा ग्रुप ऑफ सेल्स, ये पूरा सेट सेल्स का दिखाई दे रहा है बेटा, these cells are all together called as NEUROGLIA बेटा। इनको हम क्या बोलते हैं, they are called as NEUROGLIA। तो ये सारी सेल जो आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है, इनका एक कॉमन नाम मैं यूज़ करता हूँ बेटा, they are called as, they are called as NEUROGLIA, और इनको हम ग्लायल सेल्स भी बोलते हैं, ठीक है, NEUROGLIA और ग्लायल सेल्स भी बोलते हैं। तो ये प्लीज़ याद रखना है, ठीक है। सो ऑल दो हम मान के चलते हैं दैट हमारी बॉडी में बेटा नर्वस सिस्टम में खाली NEURON होता है, बट ये कम्प्लीटली रॉन्ग है बेटा। हमारी बॉडी में नर्वस सिस्टम को खाली NEURON नहीं बनाता है, बट NEURON के अलावा बेटा और एक इंपॉर्टेंट सेल भी हमारे न्यूर-, हमारे नर्वस सिस्टम को फॉर्म करती है बेटा, and those important cells are called as NEUROGLIA और also called as glial cells बेटा। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ किनकी, NEUROGLIA की, एंड फिर हम बाद में बेटा NEURON के बारे में भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। NEUROGLIA के बारे में जो सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आप याद रखेंगे बेटा, that is कि ये सेल्स जो होती है ना, इनको हम नॉन न्यूरोनल सेल्स बोलते हैं। They are called as non neuronal cells. अब ये नॉन न्यूरोनल सेल का मतलब क्या होता है बच्चा? नॉन न्यूरोनल सेल का मतलब ये हुआ कि they are present in the nervous system, ये सेल्स नर्वस सिस्टम में होती है बट ये न्यूरॉन्स नहीं होती बेटा। अब NEURON नहीं होने का मतलब ये हुआ बच्चा कि हमारी बॉडी में जो नर्व इंपल्स दौड़ता है ना, हमारी बॉडी के अंदर नर्व्स में जो करंट दौड़ता है, हमारी बॉडी के अंदर बेटा नर्व्स में जो एक्शन पोटेंशियल दौड़ता है ना, वो एक्शन पोटेंशियल ओनली किसमें दौड़ेगा? वो NEURON में दौड़ेगा। मतलब हमारी बॉडी के अंदर NEURON वो सेल है जो हमारी बॉडी के अंदर बेटा कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन की कैपेसिटी डेवलप करता है, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन का पावर डेवलप करता है। बिकॉज NEURON ही वो सेल होता है जिसमें क्या जनरेट होता है बेटा, करंट जनरेट होता है, जिस करंट को हम क्या नाम देते हैं, जिसको हम एक्शन पोटेंशियल जनरेट नाम देते हैं। समझ आया ना? बट NEUROGLIA भी है तो है ब्रेन के अंदर ही सेल, NEUROGLIA भी तो बेटा नर्वस सिस्टम की सेल है, बट इस सेल की प्रॉब्लम ये है बेटा कि ये बाकी काम करेगी बट इसमें एक्शन पोटेंशियल जनरेट नहीं हो सकता है। सो बिकॉज इनमें एक्शन पोटेंशियल जनरेट नहीं होता है बेटा, they do not produce electrical impulses बेटा, ये एक्शन पोटेंशियल इलेक्ट्रिकल इंपल्स नहीं बना पाती है, तो इस वजह से बेटा इन सेल्स को हम क्या बोलते हैं, they are called as non neuronal cells. So ये होती है बेटा नॉन न्यूरोनल सेल्स, और ये पाई जाती है बेटा सेंट्रल नर्वस सिस्टम में भी, ठीक है ना, as well as peripheral nervous. अब ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम क्या है, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम क्या है, हम आगे पता करेंगे। तो पहला पॉइंट तो आपने इनके बारे में याद रखा। दूसरा पॉइंट इनके बारे में जो आपको याद रखना बेटा, ये इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस प्रोड्यूस नहीं करती है, ठीक है, तो do not produce electrical, electrical impulses. तो ये ऐसी सेल्स है बेटा जो इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस जनरेट नहीं करती है, ये शॉर्ट में करंट जनरेट नहीं करती है, और बायोलॉजी में इलेक्ट्रिकल इंपल्स को हम बेटा एक्शन पोटेंशियल भी बोलते हैं। सो अगर ये इलेक्ट्रिकल इंपल्स जनरेट नहीं कर रही है बेटा, ठीक है ना, अगर ये NEURON के जैसे हमारी बॉडी में काम नहीं कर रहे, तो फिर इनका फंक्शन क्या है? सो इंपॉर्टेंट याद रखना है बेटा कि इनके मल्टीपल फंक्शंस होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ये होम्योस्टेसिस मेंटेन करते हैं बेटा, मेंटेन होम्योस्टेसिस, मतलब ब्रेन के अंदर बेटा जो बैलेंस वाटर, सल्यूट, टेम्परेचर, ठीक है ना, इन सारी चीज़ों का बैलेंस मेंटेन करने का काम बेटा किनका होता है, NEUROGLIA का होता है। इसके अलावा बेटा ये ब्रेन के अंदर न्यूरॉन्स के ऊपर बेटा माइलिन शीथ का फॉर्मेशन करता है। माइलिन हमने पढ़ा था NEURON में, तो माइलिन जो बनता है बेटा वो किन से बनता है, NEUROGLIA और ग्लायल सेल से बनता है बेटा। इसके अलावा ये न्यूरॉन्स को सपोर्ट प्रोवाइड करता है बेटा, प्रोवाइड सपोर्ट टू न्यूरॉन्स। अगर दो न्यूरॉन्स को आपको सेपरेट करके रखना है, दो न्यूरॉन्स को अलग करके रखना है, न्यूरॉन्स को खाना प्रोवाइड करना है, न्यूरॉन्स को ऑक्सीजन प्रोवाइड करना है, NEURON से बेटा वेस्ट मटेरियल को बाहर निकालना है, ये तो सब सपोर्ट वाली काम हो गए ना। ये सारे काम कौन करता है बेटा, NEUROGLIA करता है। या NEURON के ऊपर बेटा किसी बैक्टीरिया ने अटैक किया, उस बैक्टीरिया को आप ख़त्म करना चाहते हैं, ये काम कौन करता है बेटा, ये NEUROGLIA करता है। समझ आया ना? तो सपोर्ट प्रोवाइड करता है। इसके अलावा बेटा प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है, मतलब बैक्टीरिया से लड़ने का काम भी कौन करते हैं ब्रेन में बेटा, यही NEUROGLIA सेल्स करती है बेटा। समझ आया ना? इसके अलावा बेटा सप्लाई करती है ऑक्सीजन एंड न्यूट्रिएंट्स, ठीक है, सप्लाई oxygen and nutrients. मतलब NEURON को जो बेटा ऑक्सीजन प्रोवाइड किया जाता है, NEURON को जो न्यूट्रिएंट प्रोवाइड किए जाते हैं, NEURON से जो वेस्ट बाहर निकाला जाता है, ये सारे काम कौन करता है बेटा? NEUROGLIA करता है, ठीक है। अब इंटरेस्टिंग बात एक सुनिए, पहले पहले ये माना जाता था कि हमारी बॉडी के अंदर बेटा NEURON एंड NEUROGLIA का जो रेशियो है ना वो टेन इज टू वन है। मतलब NEUROGLIA टेन टाइम्स होते हैं एंड NEURON बेटा वन टाइम्स होता है, मतलब ज़्यादा NEUROGLIA माना जाता था। बट करंटली ये माना जाता है बेटा कि जितनी आपकी बॉडी के अंदर NEUROGLIA होती है उतनी ही आपकी बॉडी के अंदर क्या होता है बेटा, न्यूरॉन्स होते हैं। यानी इनका रेशियो कितना माना जाता है आजकल बेटा, वन इज टू वन माना जाता है। So there are equal number of neurons and neuroglia present in the nervous system बेटा, समझ आया? सो ये प्लीज़ आप याद रखेंगे। सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स किसके बारे में, NEUROGLIA के बारे में। तो NEUROGLIA के बारे में इंपॉर्टेंट लाइन आपने याद रखा है, इनके पास बेटा प्रॉपर्टी है डिफेंस का, ट्रांसपोर्ट का, सपोर्ट का, होम्योस्टेसिस का एंड माइलिन शीथ फॉर्मेशन का। बट इनके पास बेटा डिसएडवांटेज ये है कि इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस प्रोड्यूस नहीं कर पाती। इसके कंपैरिजन में बेटा अगर मैं यहाँ पे NEURON के बारे में लिखूं तो NEURON क्या कर सकता है बेटा? सो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो NEURON करेगा बेटा दैट इज ये प्रोड्यूस करेगा, ये प्रोड्यूस करता है बेटा इलेक्ट्रिकल इंपल्स को, समझ आया ना? तो ये इसका सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। फिर इसका स्ट्रक्चर क्या है वो हम थोड़ी देर में देखेंगे। तो अगर आप पिक्चर की तरफ भी देखें तो पिक्चर क्या बता रहा है बेटा, ये एक NEURON बना हुआ है यहाँ पे। बाद में हम देखेंगे बेटा ये कौन सा पार्ट है NEURON का, ये कौन सा पार्ट है NEURON का, ये क्या है NEURON को हम बाद में देखेंगे। बट यहाँ पे अगर आप देखेंगे ये क्या लिख रहा है बेटा, करंट इससे निकल रहा है ना, और क्या लिख रहा है, गॉट मैसेजेस फॉर यू। मतलब हमारी बॉडी में जो मैसेज ट्रांसफर करने का काम होता है, ठीक है ना, आपके ब्रेन में जो मैसेज फ्लो करती है बेटा, वो मैसेज एक जगह से दूसरी जगह, वहाँ से किसी और एक जगह बेटा, जैसे फॉर एग्जाम्पल आँख से जो मैसेज दिमाग में जा रहा है, नाक से जो मैसेज दिमाग में जा रहा है, कान से जो मैसेज दिमाग में जा रहा है, वो सारी मैसेज को बेटा ट्रांसफर कौन करवाता है, NEURON करवाता है। समझ गए ना? अब यहाँ पे जो सेल्स बनी है बेटा ये कौन सी सेल्स है, इनके लिए हम पहले थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे, फिर अब एक बार इधर आके मैं आपको बता दूंगा इनका ऐसा नाम क्यों। बट अभी इतना याद रख लीजिए, यहाँ पे लिख रहा है बेटा कि इट इज़ अ रैप, मतलब ये किसी चीज़ को रैप कर रहा है, किसी चीज़ को बेटा लपेट रहा है। ये बोल रहा है दूर रहो बेटा, हमसे दूर रहो। आप किसको ये दूर कर रहा है वो भी देखेंगे बेटा। ये बोल रहा है बहुत मज़ा आ रहा है, यम्मी यम्मी कुछ खाने वाला है, ये क्या खाएगा वो हम थोड़ी देर में देखेंगे, ठीक है। सो अभी सेल्स के बारे में क्लियर हो गया कि दो टाइप्स की सेल्स होते हैं, न्यूरॉन्स एंड NEUROGLIA। जितने न्यूरॉन्स होते हैं उतने ही NEUROGLIA होते हैं। डिफरेंस बस एक चीज़ का है बेटा, इंपॉर्टेंट डिफरेंस, एक इलेक्ट्रिकल इंपल्स जनरेट करता है और दूसरा इलेक्ट्रिकल इंपल्स जनरेट नहीं करता है। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम समझ लेते हैं भाई NEUROGLIA जो सेल्स है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम में कौन सी NEUROGLIA पाई जाती है और पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में कौन सी NEUROGLIA पाई जाती है और उनके फंक्शंस क्या होते हैं बेटा।
सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं बेटा NEUROGLIA लिखा हुआ है, तो ये है NEUROGLIA of central nervous system, ये है NEUROGLIA of peripheral nervous system. तो इनके नाम एक बार याद रखेंगे हम और इनका फंक्शन याद रखेंगे बेटा, जो एग्जाम में पूछा जा सकता है। सो, अगर आप पहली NEUROGLIA की तरफ देखेंगे बच्चा जो यहाँ पे बनी हुई है, ठीक है, दिस NEUROGLIA ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम में पाई जाती है बेटा, इसको हम नाम देते हैं ओलिगोडेंड्रोसाइट बेटा। This is called as oligodendrocyte. This cell is called as oligodendrocyte बेटा। अगर आप इस सेल की तरफ ध्यान से देखेंगे बच्चा <clears throat> तो इस सेल में बेटा एक सेंट्रल यूनिट पाया जाता है और फिर इसमें बेटा ये ऐसी प्लाज्मा मेम्ब्रेन की एक्सटेंशंस पाई जाती है जिनको हम क्या बोलते हैं बेटा, जिनको हम पोडिया बोलते हैं, ठीक है ना, और इनको हम बेटा डेंड्रोसाइट बोलते हैं, डेंड्रोसाइट बोलते हैं। सो इन सेल्स का काम क्या होता है, तो थोड़ा सा मैं पिक्चराइज करा देता हूँ इसको ताकि आपको ये समझ आ जाए। हमारी बॉडी के अंदर बेटा NEURON के बारे में थोड़ा सा आपको पता ही है बेटा कि NEURON के पास क्या होता है, एक साइटॉन होता है, जैसे मान लो फॉर ये साइटॉन है NEURON का, बीच में एक्सॉन होता है और फिर बाद में क्या पाया जाता है, एक्सॉन टर्मिनल पाया जाता है। सो ये जो ओलिगोडेंड्रोसाइट्स आप देख रहे हैं ना बच्चा, जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम में पाई जाती है, इनका काम क्या होता है, ये जो ऐसे एक्सटेंशंस निकाल रही है ना, देखिए ये एक एक्सटेंशन निकला, ये दूसरा एक्सटेंशन निकला, तो ये एक्सटेंशन बेटा किसके ऊपर चिपक जाता है, ये आपके NEURON के ऊपर, जैसे मान लो फॉर ये एक्सटेंशन ऐसे आया, सो ये ऐसे NEURON के ऊपर चिपक जाती है बेटा, ऐसे, तो इन्होंने NEURON को ऐसे पकड़ लिया, जैसे हाथों से पकड़ते हैं, मान लो बेटा ऐसे इन्होंने NEURON को ऐसे पकड़ लिया। जिस पॉइंट पे बेटा ये NEURON को पकड़ते हैं, जैसे इधर NEURON को पकड़ लिया ना, तो ये यहाँ पे क्या रिलीज करते हैं बेटा, कोलेजन रिलीज करते हैं। तो मतलब यहाँ पे अंदर से सिक्रीट करेंगे कोलेजन। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर इसको ऐसे देखेंगे, ये मान लीजिए फॉर ये आपके NEURON का प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ठीक है, और ये ऊपर किसका हाथ है बेटा, ये ऊपर ओलिगोडेंड्रोसाइट का हाथ है जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम में पाई जाती है। सो ये ओलिगोडेंड्रोसाइट क्या करेगी, नीचे से रिलीज करेगी किसको, कोलेजन को बेटा। और जब कोलेजन रिलीज होगा ना तो वो किसके ऊपर चिपक जाएगा, वो NEURON के बेटा इस हिस्से में चिपक जाएगा, समझ आया ना। तो ये जो कोलेजन की लेयर यहाँ पे बन जाती है ना, this collagen layer is called as myelin sheath बेटा। इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम माइलिन शीथ बोलते हैं। सो मतलब अगर आपके NEURON के ऊपर बेटा माइलिन है सेंट्रल नर्वस सिस्टम में, तो वो सेंट्रल नर्वस सिस्टम वाला माइलिन कौन बनाती है बेटा, ये हाथों वाली सेल्स बनाती है जिनके पास पोडियाज या डेंड्रोसाइट्स पाई जाती है। These cells are called as oligodendrocytes बेटा। और माइलिन शीथ बहुत इंपॉर्टेंट होता है बिकॉज माइलिन शीथ जिस NEURON के ऊपर होगा उस NEURON को माइलिनेटेड बोलते हैं, और उसमें स्पीड ऑफ इलेक्ट्रिकल इंपल्स क्या होता है बेटा, बहुत फास्ट होता है। कितना फास्ट होता है वो थोड़ी देर बाद पता चलेगा आपको, ठीक है। सो ओलिगोडेंड्रोसाइट के बारे में आप क्या याद रखेंगे बेटा, पहला लाइन जो इंपॉर्टेंट है, सो इंपॉर्टेंट पॉइंट आप याद रखेंगे ओलिगोडेंड्रोसाइट के बारे में, दैट ये सिक्रीट करती है किसको बेटा, माइलिन को, हाँ, सिक्रीट माइलिन।
ठीक है ना। कहाँ पे माइलिन को सिक्रीट करती है बेटा? अराउंड एक्सॉन्स। तो एक्सॉन के आसपास से बेटा किसको सिक्रीट करती है? माइलिन को सिक्रीट करती है। अब इससे फ़ायदा क्या होता है बेटा माइलिन को सिक्रीट करने से? इससे इलेक्ट्रिकल ट्रांसमिशन बेटा, ठीक है ना, वो क्या हो जाता है? स्पीड अप हो जाता है, ठीक है, speeds up the electrical signal. So मतलब सेंट्रल नर्वस सिस्टम में बेटा जहाँ जहाँ पे NEURON के ऊपर आपको क्या मिलेगा? माइलिन मिलेगा। सेंट्रल नर्वस सिस्टम मतलब ब्रेन है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम का एक पार्ट ब्रेन होता है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम का दूसरा पार्ट क्या होता है? स्पाइनल कॉर्ड होता है। सो जहाँ जहाँ पे ब्रेन के अंदर एंड स्पाइनल कॉर्ड के अंदर आपको क्या मिलेगा बेटा? माइलिन शीथ मिलेगा। वहाँ पे आप समझिए बेटा कि वहाँ पे ये माइलिन शीथ किसकी वजह से बना है? ओलिगोडेंड्रोसाइट की वजह से बना है। सो ओलिगोडेंड्रोसाइट के बारे में बेटा इतना याद रखना है कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम की सेल होती है, इसके बाद बेटा डेंड्रोसाइट्स पाई जाती है जो NEURON को एक्सॉन पे पकड़ लेती है बेटा, और जब वो एक्सॉन को पकड़ लेती है वहाँ पे वो सिक्रीट करते हैं कोलेजन, एंड जब कोलेजन रिलीज होता है बेटा तो कोलेजन की इस लेयर को हम क्या नाम देते हैं? The layer of collagen is called as myelin sheath बेटा। और जिन NEURONS पे माइलिन शीथ होता है उनको हम क्या बोलते हैं? They are called as myelinated neurons बेटा, they are called as myelinated neurons, ठीक है। सो ये पहला सेल क्लियर हो गया। अब आते हैं सेकंड सेल की तरफ। ये जो सेकंड सेल यहाँ पे दी हुई है बेटा, इधर हाईलाइट कर दो, ये जो सेकंड सेल यहाँ पे दी है this is called as astrocyte बेटा, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं? This is called as astrocyte. अब एस्ट्रो वर्ड समझ गया बेटा, एस्ट्रो क्यों इसको बोलते हैं? बिकॉज ये स्टार के जैसे दिखती है, स्टार शेप्ड है ना बेटा, सो ये स्टार शेप्ड सेल्स होती है, तो that is why they are called as astrocytes बेटा। तो ये कैसी होती है? ये होती है स्टार शेप्ड बेटा, स्टार शेप्ड सेल्स होती है। अब ये अनदर टाइप का NEUROGLIA जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम में पाया जाता है। अब इनका काम क्या है बेटा? ये होती है सपोर्टिंग सेल्स, ये होती है सपोर्टिंग सेल्स बेटा, मतलब ये सपोर्ट कर रही है। और कैसे सपोर्ट कर रही है? फॉर एग्जाम्पल बेटा ये सपोर्ट करती है, ये रेगुलेट करती है फ्लो ऑफ आयन्स को, Regulate flow of ions, मतलब कितने आयॉन्स बेटा NEURON के अंदर आएंगे, कितने बाहर जाएंगे बेटा, तो इस चीज़ पे ख्याल कौन रखता है, एस्ट्रोसाइट रखता है बेटा, ठीक है। ये रेगुलेट करता है बेटा आयॉन्स के साथ साथ बेटा शुगर को भी रेगुलेट करता है, कितना ग्लूकोज अंदर आएगा कितना नहीं आएगा बेटा, उस चीज़ को रेगुलेट करता है। ये रेगुलेट करता है बेटा ऑक्सीजन की सप्लाई को बेटा, ठीक है ना। ये रेगुलेट करता है बेटा कार्बन डाइऑक्साइड की सब सप्लाई को। सो मतलब ये एक ऐसा सेल है बेटा जिसका काम क्या होता है, that it maintains the input and output of ions, sugar molecules and oxygen molecules and carbon dioxide molecules, ठीक है ना। बट बिसाइड्स दिस बेटा इसका और एक इंपॉर्टेंट काम होता है, ये बनाने में मदद करता है बेटा blood brain barrier, blood brain barrier. अब ये ब्लड ब्रेन बैरियर क्या होता है बेटा कि ब्लड सप्लाई जो ब्रेन में आती है बेटा, उस ब्लड सप्लाई को डायरेक्टली न्यूरॉन्स के साथ इंटरेक्ट करने नहीं दिया जाता है, उसको बीच में बेटा फिल्टर करने के लिए एक मेम्ब्रेन पाया जाता है, जिस मेम्ब्रेन को हम क्या बोलते हैं, ब्लड ब्रेन बैरियर बोलते हैं। और ये ब्लड ब्रेन बैरियर बनाने का काम किसका होता है बेटा, एस्ट्रोसाइट का होता है। सो याद रखेंगे एस्ट्रोसाइट भी न्यूरॉन्स के आसपास आपको मिलती है, जो दो न्यूरॉन्स को सेपरेट करने में मदद करती है, ठीक है ना। ये दो NEURON, जैसे मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल ये एक NEURON ऐसे हुआ और ये बगल में बेटा दूसरा NEURON ऐसे जा रहा है ना, तो ये दो न्यूरॉन्स बेटा कभी ऐसे डायरेक्टली चिपक नहीं सकते, बिकॉज इनके बीच में, जैसे for this is neuron one and this is neuron two, तो ये दो न्यूरॉन्स बेटा ऐसे फिजिकली कभी भी कॉन्टैक्ट में नहीं आ सकते, बिकॉज इन दो न्यूरॉन्स के बीच में बेटा यहाँ पे कौन खड़ा है बेटा, शाबाश, एस्ट्रोसाइट खड़ा है, जो उनको क्या करके रखता है, सेपरेट करके रखता है। तो ये इनको मिलने बीच में नहीं देता है बेटा, तो ये इसका काम होता है, ठीक है ना। सो याद रखेंगे astrocyte is another type of, uh, neuroglia, जो कहाँ पे पाई जाती है बेटा, सेंट्रल नर्वस सिस्टम में पाई जाती है, जिसका काम सपोर्टिंग का होता है। और कैसे सपोर्ट करती है वो बेटा, आयॉन्स के, शुगर के, ऑक्सीजन के, कार्बन डाइऑक्साइड के मूवमेंट को रेगुलेट करती है। एंड बिसाइड्स दिस बेटा दो न्यूरॉन्स को सेपरेट करके रखती है। एंड इसके अलावा बेटा क्या बनाती है, ब्लड ब्रेन बैरियर बनाती है। समझ आया ना। अब आते हैं बेटा नेक्स्ट सेल की तरफ। लाल कलर में आपको सेल दिखाई दे रहा है, खतरनाक सेल है बेटा, ठीक है ना। This is called as microglia, microglia, ठीक है ना। अब हमारी बॉडी के अंदर बेटा सबसे पहला चीज़ जो माइक्रोग्लिया के बारे में याद रखना है, हमारी बॉडी के अंदर जो सबसे स्मॉलेस्ट NEUROGLIA होती है ना, वो माइक्रोग्लिया होती है, ठीक है, स्मॉलेस्ट NEUROGLIA, स्मॉलेस्ट NEUROGLIA होती है बेटा, ठीक है। इसके अलावा बेटा ये NEUROGLIA क्या कर सकती है, डायपेडेसिस दिखा सकती है। डायपेडेसिस का मतलब ये हुआ कि ये ब्लड से बेटा निकल के सेंट्रल नर्वस सिस्टम में आ सकती है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम से निकल के वापस ब्लड में जा सकती है, या ब्लड से निकल के सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड में आ सकती है एंड वहाँ से वापस कहाँ जा सकती है बेटा, सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड में जा सकती है। अभी ऐसा क्यों करती है बेटा, बिकॉज ये नेचर में फैगोसाइटिक सेल होती है, फैगोसाइटिक सेल होती है। मतलब ये ऐसा इसलिए कर रही है बिकॉज ये हमेशा किन को ढूंढती रहेंगी बेटा, बैक्टीरिया को, पैथोजन्स को ढूंढती रहेंगी। और अगर नर्वस सिस्टम के अंदर कहीं पे कोई बैक्टीरिया आया है, कहीं पे कोई पैथोजन आया है, तो ऐसे बैक्टीरियाज एंड ऐसे पैथोजन्स को मारने का काम किसको होता है बेटा, माइक्रोग्लिया सेल का होता है। समझ आया? तो ये फैगोसाइटिक सेल है बेटा किसका, हमारे नर्वस सिस्टम का, हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम का। अब इसके बाद नेक्स्ट सेल आता है जो आपको ग्रुप ऑफ सेल्स यहाँ पे दिखाई दे रहा है, बट अगर इसमें से मैं एक सेल को बाहर निकालूँ ना तो इसमें से एक सेल बाहर निकालने के बाद कुछ ऐसा दिखाई देगा। सो इसके ऊपर आपको क्या मिलता है, बहुत सारे सीलिया मिलते हैं बेटा। सो ये जो सीलिएटेड सेल्स आपको दिखाई दे रही है बेटा, these ciliated cells are present in the central nervous system, और इनको हम नाम देते हैं, इसको इधर हाईलाइट कर देते हैं, they are called as ependymal cells. इनको हम क्या बोलते हैं, इनको हम एपेंडाइमल सेल्स बोलते हैं बेटा। हमें पता है बेटा कि हमारा ब्रेन एंड हमारा, अ, स्पाइनल कॉर्ड अंदर से हॉलो होते हैं, मतलब हमारे ब्रेन के अंदर एंड हमारे स्पाइनल कॉर्ड के अंदर बेटा छोटी-छोटी कैविटीज़ पाई जाती है, जिन कैविटीज़ को हम क्या बोलते हैं, जिन कैविटीज़ को हम वेंट्रिकल्स बोलते हैं, ठीक है ना। अब इन वेंट्रिकल्स के बीच में से कौन फ्लो करता है, सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड फ्लो करता है, सीएसएफ करता है। अब इस सीएसएफ को बेटा कंटिन्यूसली मूव करना पड़ेगा ना, बट हमारे ब्रेन के अंदर कोई हार्ट तो है नहीं, कोई पंपिंग ऑर्गन तो है नहीं बेटा जो इस सीएसएफ को मूव कराएगा। सो इस सीएसएफ को मूव कराने के लिए हम किन को यूज़ करते हैं, एपेंडाइमल सेल्स को यूज़ करते हैं बेटा, जिनके पास क्या होता है, सीलिया, और ये सीलिया जैसे जैसे बीट करेगा वैसे वैसे बेटा सीएसएफ क्या करता रहता है, मूव करता रहता है, ठीक है ना। अगर कैविटी समझनी है इसको ऐसे समझिए, मान लीजिए फॉर ये आपका स्पाइनल कॉर्ड है बेटा, ऐसे है ना spinal cord, for example this is spinal cord, ऐसे मैं मान के चलता हूँ, ठीक है। अब इस स्पाइनल कॉर्ड के अंदर बेटा एक कैविटी पाया जाता है, फॉर एग्जाम्पल ये वो कैविटी है बेटा, this is the cavity which is present in the spinal cord. इस कैविटी को हम क्या बोलते हैं, this is called as ventricle, समझा ना। और इसको हम न्यूरोसील भी बोलते हैं बेटा, आगे पढ़ाऊंगा मैं कैविटीज अलग से। अब इस कैविटी के अंदर कौन फ्लो कर रहा है बेटा, सीएसएफ फ्लो कर रहा है ना, ये हमेशा फ्लो करता रहेगा, बट इस फ्लो को बेटा हमें हमेशा मेंटेन करके चलना पड़ेगा ना, मतलब इस सीएसएफ को हमेशा घुमाते रहना पड़ेगा। इसको घुमाने का काम कौन करती है बेटा, ये सेल्स करते हैं जो इन कैविटीज़ के अंदर से पाई जाती है बेटा, बिकॉज इन सेल्स के पास क्या होता है, सीलिया होता है। So these cells are called as ependymal cells बेटा, समझ आया ना। और एपेंडाइमल सेल भी क्या होता है बेटा, एक तरीके का NEUROGLIA ही होता है। तो यहाँ पे मैं ऐड कर देता हूँ बेटा, एपेंडाइमल सेल का काम क्या होता है बेटा, ये पाई जाती है वेंट्रिकल्स में। वेंट्रिकल्स कैविटीज होती है बेटा सेंट्रल नर्वस सिस्टम में, और किसमें मदद करती है बेटा? सी एस एफ सर्कुलेशन में मदद करती है। क्लियर हो गया? सो ये होगी आपकी न्यूरोग्लियाज बेटा सेंट्रल नर्वस सिस्टम की खत्म, ठीक है। तो आपने याद रखा सेंट्रल नर्वस सिस्टम में बेटा सेल्स पाई जाती है which are called as neuroglia, जिसमें पहली है ओलिगोडेंड्रोसाइट, नेक्स्ट है एस्ट्रोसाइट, नेक्स्ट है माइक्रोग्लिया एंड नेक्स्ट है एपेंडाइमल सेल्स। और ये सारी सेल्स बेटा इंपॉर्टेंट होती है for the survival of neuron, because कोई माइलिन बना रहा है, कोई NEURON का ब्लड ब्रेन बैरियर बना रहा है, खाना प्रोवाइड कर रहा है, कोई बैक्टीरिया को ख़त्म कर रहा है और कोई सी एस एफ को बेटा कंटिन्यूसली फ्लो कराता रहा है। सो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस इनका क्या है बेटा, ये सब at the end of the discussion कहीं ना कहीं बेटा NEURON के सर्वाइवल के लिए क्या होती है बेटा, रिस्पॉन्सिबल होती है। समझ गए ना यहाँ तक? अब अगर हम पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में आएँगे तो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम के अंदर बेटे भी आपको क्या मिलती है, आपको ऐसी ही NEUROGLIA सेल्स मिलती है, जैसे फॉर यहाँ पे जो सेल बना हुआ है this is called a Schwann cell बेटा, ठीक है। इस सेल को हम क्या बोलते हैं, इसको हम श्वान सेल बोलते हैं। अब श्वान सेल के बारे में आपको याद रखना बच्चा, श्वान सेल दिखने में अलग है किससे, ओलिगोडेंड्रोसाइट से। It is different from oligocyte in the base of shape, but ये काम क्या करता है बेटा, ये भी काम करता है सिक्रीशन ऑफ माइलिन शीथ बेटा। तो ये क्या रिलीज करता है बेटा, ये भी माइलिन को ही रिलीज करता है, सिक्रीट माइलिन। मतलब क्या हुआ इसका कि पेरिफेरल नर्वस सिस्टम के अंदर बेटा अगर आपको किसी NEURON के पास क्या मिल रहा है, माइलिन मिल रहा है, तो वो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम वाले माइलिन को ओलिगोडेंड्रोसाइट सिक्रीट नहीं करेगी, उसको कौन सिक्रीट करता है बेटा, श्वान सेल सिक्रीट करता है, ठीक है। तो ये सिक्रीट करेगा माइलिन कहाँ पे बेटा, अराउंड एक्सॉन, अराउंड एक्सॉन बेटा, लेकिन कहाँ पे, शाबाश, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में बेटा। पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में नर्व्स आती है, जैसे क्रेनियल नर्व्स आएँगी, स्पाइनल नर्व्स आएँगी, उसमें स्पाइनल कॉर्ड एंड ब्रेन नहीं आएगा। सेंट्रल नर्वस सिस्टम में आता है spinal cord and brain, peripheral nervous system में आती है cranial nerves and spinal nerves. तो ये थोड़ा सा याद रख लेना ताकि कंफ्यूजन ना हो जाए। नेक्स्ट आपको मिल रही है बेटा यहाँ पे और एक cell, so this cell is called as, इसको हम सैटेलाइट सेल बोलते हैं बेटा, सैटेलाइट सेल बेटा। सैटेलाइट सेल के बारे में आपको याद रखना है, जो काम बेटा सेंट्रल नर्वस सिस्टम में एस्ट्रोसाइट करती है वही काम पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में कौन करती है बेटा, सैटेलाइट सेल करती है। समझ आया ना? सो ये आपकी न्यूरोग्लियाज क्या हो जाती है बेटा, खत्म हो जाती है। समझ आया? सो याद रखेंगे बेटा आपकी बॉडी के अंदर अप्रॉक्सीमेटली कितने NEUROGLIA मिलते हैं बेटा, हंड्रेड बिलियन NEUROGLIA मिलते हैं। समझ आया ना? और इस हंड्रेड बिलियन NEUROGLIA में बेटा कुछ न्यूरोग्लियाज कहाँ पाई जाती है, कुछ न्यूरोग्लियाज पाई जाती है ब्रेन में, या स्पाइनल कॉर्ड में बेटा, जिनको हम बोलते हैं neuroglia of central nervous system. And कुछ पाई जाती है बेटा क्रेनियल नर्व्स में एंड स्पाइनल नर्व्स में बेटा, ठीक है ना, क्रेनियल नर्व्स में एंड स्पाइनल नर्व्स में बेटा, जिनको हम क्या बोलते हैं, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम बोलते हैं। सो आई होप NEUROGLIA में कोई डाउट किसी को नहीं रहा बेटा, NEUROGLIA एकदम से सबको क्लियर हो गया। अगर मैं पीछे वाली डायग्राम पे वापस लौटूं, सो अब ज़रा इस पिक्चर को ध्यान से देखिए बेटा। तो ये पिक्चर क्या बता रहा है, इट इज़ अ रैप, मतलब ये क्या कर रहा है बेटा, रैपिंग का काम कर रहा है, कवरिंग का काम कर रहा है बेटा। और इसके पास आप देख सकते हैं ऐसे छोटे-छोटे से टेंटिकल्स भी पाई जाती है बेटा। तो ये सेल अगर होगा तो ये डेफिनेटली कौन सा सेल होगा बेटा, इट विल बी ओलिगोडेंड्रोसाइट में। तो ये डेफिनेटली ओलिगोडेंड्रोसाइट होगा, समझ आया ना। इसमें आप देखिए पूरा दूर रहो, मतलब ये किसी को दूर कर रहा है, किसी को जुड़ने नहीं दे रहा है, और स्टार के जैसा दिख रहा है बेटा। तो ये डेफिनेटली कौन सा होगा बेटा, एस्ट्रोसाइट होगा। और ये बता रहा है सो यम्मी बेटा, मतलब इसने कुछ खाया है ना, कुछ फैगोसाइटोसिस किया हुआ है, तो ये डेफिनेटली कौन सा होगा बेटा, माइक्रोग्लिया होगा। So this is oligodendrocyte, this is astrocyte and this is microglia. और ये खुद कौन है बेटा, दिस इज NEURON बेटा। सो अगर ये चीज़ आपको क्लियर हो चुकी है, नेक्स्ट जो डिस्कशन हमारा चलेगा that is going to be about the structure of NEURON बेटा। बट उससे पहले आप ज़रा इस पिक्चर को ध्यान से देखिए। सो ये आपको दिखाई दे रही है सेंट्रल नर्वस सिस्टम की NEUROGLIA, ये दिखाई दे रहा है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम की NEURON के लिए। पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में सैटेलाइट सेल है एंड श्वान सेल है। सैटेलाइट काम करती है बेटा nutrition supply, oxygen supply, carbon dioxide removal and dash and dash. And Schwann cell release करती है बेटा release of, uh, myelin sheath. Central nervous system में आपको मिलते हैं माइक्रोग्लिया जो फैगोसाइट है, एपेंडाइमल सेल जो सर्कुलेशन का काम करती है, ओलिगोडेंड्रोसाइट जो माइलिन शीथ रिलीज करने का काम करते हैं, एस्ट्रोसाइट बेटा जो ब्लड ब्रेन बैरियर बनाती है एंड सेल्स को सेपरेट करके रखती है। सो, अगर ये अभी तक समझ नहीं आया तो इस पिक्चर को आप ज़रा ध्यान से देखिए बेटा। सो, यहाँ पे जो स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है इस स्ट्रक्चर की तरफ ध्यान से देखिए। सो, ये पूरा पूरा स्ट्रक्चर क्या है बेटा, this whole structure is NEURON बेटा। ये आपको दिखाई दे रहा है यहाँ से NEURON है ना, ये NEURON है बेटा। बट अगर आप ध्यान से नज़दीक से देखेंगे तो NEURON के साथ बेटा रेड कलर में यूज़ करता हूँ, NEURON के पास में बेटा आपको ये सेल दिखाई दे रहा है इधर, NEURON के पास में बेटा ये सेल्स आपको इधर से दिखाई दे रही है, ठीक है ना। तो अगर आप इस सेल को ध्यान से देखेंगे बेटा, ये सेल का काम क्या होता है, फैगोसाइटोसिस, तो ये माइक्रोग्लिया सेल है।
ये सेल ज़रा ध्यान से देखिए बेटा, ये NEURON को अलग अलग करके रख रही है, ये एक NEURON है, ये दूसरा NEURON, बीच में बेटा एस्ट्रोसाइट है, और एस्ट्रोसाइट बेटा साथ में क्या करेगी, न्यूट्रिशन देने का भी काम करती है बेटा। और ये साइड में कौन सी सेल्स दिखाई दे रहे हैं, एपेंडाइमल सेल्स दिखाई दे रहे हैं, ठीक है ना। और ये बीच में कौन सी दिखाई दे रही है, दिस इज ओलिगोडेंड्रोसाइट। तो ये इसको कंफ्यूज नहीं करना ओलिगोडेंड्रोसाइट से। ओलिगोडेंड्रोसाइट बेटा यहाँ पे आप देख लो NEURON के साथ जुड़ रहा है बिकॉज सप्लाई प्रोवाइड कर रहा है बेटा, लेकिन ऊपर से ये जो चीज़ें बना रहा है ना बेटा, this is called as myelin sheath. ये कौन बना रही है, ये अंदर वाली सेल बना रही है, जिसको हम क्या नाम देते हैं, ओलिगोडेंड्रोसाइट नाम देते हैं। समझ आया बच्चा? सो ये ऐसे आपकी बॉडी के अंदर देखने को मिलती है। तो ये आपको पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में दिखाई दे रही है, सैटेलाइट सेल दिखाई दे रही है एंड श्वान सेल दिखाई। सैटेलाइट बेटा न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने का काम करती है एंड श्वान क्या करती है, माइलिन शीथ को बनाने का काम करती है, ठीक है ना। अब जो नेक्स्ट चीज़ हम पढ़ेंगे that is going to be the structure of NEURON बेटा। एक NEURON में क्या क्या चीज़ें पाई जाती है उसको समझने की कोशिश करते हैं। अब NEURON के बारे में आप ऑलरेडी याद रख चुके हैं बेटा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, जैसे आपने याद रखा NEURON एक ऐसा सेल है हमारे सेंट्रल नर्वस, हमारे नर्वस सिस्टम का, जो क्या कर सकता है बेटा, स्टिमुलाई को रिसीव कर सकता है, डिटेक्ट कर सकता है एंड ट्रांसमिट कर सकता है, ठीक है। और NEURON जो होता है बेटा ये हमारी सेंट्रल नर्वस सिस्टम, या ये हमारी नर्वस सिस्टम का बेटा होता है structural and functional unit, structural and functional unit. NEUROGLIA को बेटा खाली हम स्ट्रक्चरल यूनिट मानते हैं, उसको हम फंक्शनल यूनिट नहीं मानते। बट अब क्यों नहीं मानते, बिकॉज NEUROGLIA बेटा इंपल्स को ट्रांसमिट या जनरेट नहीं कर सकता है, बट NEURON बेटा ट्रांसमिट भी कर सकता है, जनरेट भी कर सकता है एंड, uh, नर्वस सिस्टम को बनाने में भी मदद कर रहा है, तो इसलिए इसको बेटा स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट बोला जाता है, ठीक है। अब एक NEURON के पास बेटा तीन इंपॉर्टेंट पार्ट्स पाए जाते हैं, ये इंपॉर्टेंट याद रखना, एक NEURON के पास तीन इंपॉर्टेंट पार्ट्स पाए जाते हैं। The first part is called as cell body बेटा। तो अगर आप इस पिक्चर की तरफ ध्यान से देखेंगे ना, तो यहाँ पे मैंने बेटा सेल बॉडी ब्लू कलर में शो किया है। तो ये ब्लू कलर्ड पार्ट जो आपको दिखाई दे रहा है बेटा, this blue coloured part is called as cell body. इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम सेल बॉडी बोलते हैं। तो ये NEURON का पहला हिस्सा हो गया। सेकंड पार्ट जो NEURON का होता है बेटा, उनको हम नाम देते हैं न्यूराइट्स, ठीक है। और न्यूराइट्स मैंने ग्रीन कलर में बनाई है बेटा, ठीक है। ये एक न्यूराइट ऊपर साइड में दिखाई दे रही है, है ना, और ये एक न्यूराइट बेटा नीचे साइड में दिखाई दे रही है। ये वाली न्यूराइट जो आपको ऊपर दिखाई दे रहा है बेटा, इसको हम डेंड्राइट बोलते हैं, ठीक है। This neurite is called as, इसको हम नाम देते हैं डेंड्राइट।
तो ये डेंड्राइट हो गया बेटा, ठीक है ना। और इसके अलावा बेटा जो आपको बाकी रिमेनिंग पोर्शन दिखाई दे रहा है ना, एक मिनट रुकिए, तो थोड़ा मॉडिफिकेशन करना है मुझको। अब ये जो रिमेनिंग पोर्शन आपको दिखाई दे रहा है बेटा, मतलब ये सारा पोर्शन जो आपको दिखाई दे रहा है, इस सारे पोर्शन को हम एक्चुअल में एक्सॉन बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? एक्सॉन। बट इस एक्सॉन को मैं कुछ पार्ट्स में डिवाइड करना चाहता हूँ ताकि आपको प्रॉपर क्लियरिटी मिले। एक्सॉन का ये हिस्सा बेटा जहाँ पे एक्सॉन सेल बॉडी के साथ जुड़ता है, this is called as axon hillock, ठीक है। तो एक्सॉन हिलॉक अगर आपसे कोई पूछे कौन सा पॉइंट होता है बेटा, एक्सॉन हिलॉक वो पॉइंट होता है जहाँ पे एक्सॉन किससे जुड़ता है बेटा, सेल बॉडी से जुड़ता है, या cyton. Cell body is also called as cyton बेटा। सेल बॉडी का और एक नाम क्या होता है, यहाँ पे मैं ऐड कर देता हूँ, cell body is also called as cyton, cell body is also called as cyton, ठीक है ना। डेंड्राइट जो होता है बेटा, dendrite is also called as dendron, dendrite is also called as dendron बेटा, डेंड्राइट को डेंड्रॉन भी बोला जाता है। सो, जिस पॉइंट पे बेटा आपका साइटॉन जुड़ जाता है बेटा किसके साथ, एक्सॉन के साथ, that point is called as axon hillock, ठीक है ना। अब ये जो बीच वाला पार्ट आपको दिखाई दे रहा है लंबा सा बेटा, this part is called as axon बेटा, इसको हम क्या बोलते हैं, this is called as axon, इसको हम एक्सॉन बोलते हैं, ठीक है। एक्सॉन जैसे नीचे आता है तो आपको अगेन दिख रहा है बेटा ये एक्सॉन डिवाइड हो रहा है, छोटी छोटी ब्रांच बना रहा है। So this part is called as axon terminal बेटा, दिस इज कॉल्ड एज, इसको हम नाम देते हैं एक्सॉन टर्मिनल, इसको हम एक्सॉन टर्मिनल बोलते हैं, ठीक है। एंड फाइनली बेटा अगर आप देखेंगे एक्सॉन टर्मिनल लास्ट पे कुछ ऐसे बल्ब लाइक स्ट्रक्चर्स बना रहा है। सो इन बल्ब लाइक स्ट्रक्चर्स को हम बोलते हैं बेटा टर्मिनल आर्बोराइजेशंस, और इनको हम नाम देते हैं बेटा प्री साइनेप्टिक नॉब्स, तो इनको हम क्या बोलते हैं शाबाश, प्री साइनेप्टिक नॉब्स बोलते हैं। अब एनसीईआरटी ने तो इतना डिटेल में नहीं बोला, बट आप याद रखेंगे axon terminal, pre synaptic knob and ये बीच वाला शेफ्ट वाला पार्ट है ना, ये सब किस में डाला जाता है बेटा, एक्सॉन में ही डाला जाता है, बट आप अलग-अलग से भी अच्छे से याद रख सकते हैं। सो अगर मेरे को मेजरली बेटा एक्सॉन को डिवाइड करना हो तो मैं बता सकता हूँ एक्सॉन के मेजरली तीन पार्ट्स होते हैं। The first part is called as dendrite, the second part is called as cell body and the third part is called as axon बेटा। समझ आया ना? सबसे पहले हम किसकी बात करते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल हम डेंड्राइट की बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे प्लीज़ याद रख लेना बेटा कि अगर आप एनसीईआरटी पे जाएंगे तो उन्होंने खाली साइनेप्टिक नॉब लिखा है, सो आप प्रॉपर नाम लिखना चाहते हो तो प्री साइनेप्टिक नॉब लिख देना, ठीक है। एक्सॉन टर्मिनल एनसीईआरटी में भी सेम लिखा है, बाकी उसमें कुछ चीज़ें और ऐड करी गई है, सो वो हम थोड़ी देर बाद ऐड करेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम किसको समझ लेते हैं बेटा, डेंड्राइट को समझ लेते हैं। अब ये डेंड्राइट क्या है, अगर आप इधर पिक्चर में देखेंगे तो डेंड्राइट का जन्म किससे होता है बेटा, सेल बॉडी और साइटॉन से होता है। सो डेंड्राइट्स को अगर आपको एक्सप्लेन करना हो बेटा तो हम शॉर्ट में डेंड्राइट्स के बारे में क्या बोलते हैं कि डेंड्राइट्स जो होती है बेटा ये शॉर्ट फाइबर्स होती है जो रिपीटेडली बेटा ब्रांच करती है एंड प्रोजेक्ट आउट करती है फ्रॉम the cell body. मतलब अगर मेरे को डेंड्राइट को डिफाइन करना हो तो मैं बता सकता हूँ बेटा ये शॉर्ट फाइबर्स है, छोटे छोटे थ्रेड्स है बेटा, छोटी छोटी फाइबर्स है, शॉर्ट फाइबर्स है बेटा, जो कहाँ से ब्रांच कर रही है, रिपीटेडली ब्रांच, ब्रांच मतलब डिवाइड कर रही है, बाहर आ रही है बेटा, ठीक है, repeatedly branch and project, and project out of, out of the cell body. मतलब सेल बॉडी से जो स्ट्रक्चर्स बेटा ब्रांचेड फॉर्म में बाहर आ रहे हैं, रिपीटेडली बाहर आ रहे हैं बेटा, जो नंबर में बहुत सारे हैं, ऐसी पर्टिकुलर ब्रांच को हम क्या बोलते हैं, they are called as dendrites. समझ आया ना? और डेंड्राइट्स का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको एग्जाम के लिए याद रखना बेटा, that is dendrite एक NEURON का वो हिस्सा होता है बेटा जो इंपल्स को क्या करता है, रिसीव करता है, और रिसीव करने के बाद बेटा उसको सेल बॉडी की तरफ ट्रांसमिट करता है। सो मतलब मैं बता सकता हूँ बेटा कि डेंड्राइट क्या होता है बेटा, ये इनपुट पॉइंट्स होते हैं, ये इनपुट पॉइंट्स होते हैं बेटा, ठीक है, ऑफ NEURON। मतलब ये वो पॉइंट्स है बेटा जहाँ पे NEURON इंपल्स को, सिग्नल को, इलेक्ट्रिक, अ, या और एक्शन पोटेंशियल को बेटा क्या करते हैं, रिसीव करते हैं, एंड रिसीव करने के बाद बेटा उसको ट्रांसमिट कहाँ की तरफ करते हैं, टुवर्ड्स सेल बॉडी ट्रांसमिट करते हैं। समझ आया ना? So input regions of the NEURON, जहाँ पे इम्पल्स रिसीव होगा और फिर ट्रांसमिट कहाँ की तरफ होगा, से, सेल बॉडी की तरफ। मतलब फॉर एग्जांपल बेटा यहाँ पे मान लीजिए कोई स्टिमुलस आया, ठीक है ना, तो स्टिमुलस बेटा इधर आएगा, स्टिमुलस इधर आएगा, स्टिमुलस इधर आएगा, स्टिमुलस इधर आएगा। सो ये सारे स्टिमुलस जो आ रहे हैं ना बेटा, इनको रिसीव करने का काम किसका है, इनको रिसीव करने का काम डेंड्राइट का। सो एक बार बेटा इन स्टिमुलस को रिसीव किया डेंड्राइट्स ने, फिर ये स्टिमुलस कहाँ की तरफ आते हैं बेटा, they enter into the cell body. तो सेल बॉडी में बेटा नॉर्मली अगर NEURON के पास डेंड्राइट है तो ऐसे NEURON में बेटा कभी भी स्टिमुलस डायरेक्टली सेल बॉडी में नहीं आता है। ऐसे न्यूरॉन्स के अंदर बेटा स्टिमुलस कहाँ आता है बेटा, डायरेक्टली डेंड्राइट पे आता है। बट मान लो किसी NEURON के पास डेंड्राइट है नहीं, तो इन दैट वेरी केस बेटा स्टिमुलस कहाँ आएगा बेटा, सेल बॉडी पे आएगा। बट अगर है आपके पास बेटा, अ, डेंड्राइट्स, तो stimulus will always be received by the dendrites and then move to the cyton part बेटा। समझ गए ना, ये याद रखना है। इसके अलावा और एक चीज़ मैं अगेन आगे ऐड करूंगा, बट उससे पहले हम सेल बॉडी को समझ लेते हैं, ठीक है ना। सो डेंड्राइट के बारे में बस इतना ही आपको याद रखना है। अब सेल बॉडी जो होता है बेटा, सेल बॉडी के अलग-अलग नाम है। जैसे फॉर मैंने इसको साइटॉन बोला बेटा, ठीक है। कुछ बुक्स के अंदर बेटा सेल बॉडी का और एक नाम है बेटा, इसको कहीं कहीं पे, अ, ब्लू कलर ही यूज़ करता हूँ मैं, तो इसको कहीं कहीं पे बेटा सोमा भी बोला जाता है। Cell body is also called as soma बेटा। सो ये सेल बॉडी है क्या, अगर इसको मैं एक्सप्लेन करना चाहूँ या आपको बेटा कभी एक्सप्लेन करना पड़े इसे, तो हम बोलते हैं बेटा सेल बॉडी जो होता है ये ब्रॉड राउंड पॉलीगोनल पार्ट होता है बेटा किसका, NEURON का, ठीक है। ब्रॉड राउंड पॉलीगोनल पार्ट है बेटा, पॉलीगोनल पार्ट ऑफ NEURON, ठीक है। So the broad round and polygonal part of NEURON बेटा, this is called as cyton. Cyton का इंपॉर्टेंस क्या है बेटा कि NEURON का जो न्यूक्लियस होता है, ठीक है, NEURON की जो सेल ऑर्गेनेलीज होती है बेटा, these are present in the cyton बेटा। न्यूक्लियस कॉमा सेल ऑर्गेनेलीज, ठीक है ना, ये सब कहाँ होती है बेटा, साइटॉन में होती है, एक्सेप्ट एक सेल ऑर्गेनेली यहाँ नहीं होती है बेटा, जो आपको एग्जाम के लिए याद रखनी है, सेंट्रियोल नहीं होते हैं, ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, सेंट्रियोल एब्सेंट। छः साल तक बेटा आपके NEURON में सेंट्रियोल मिलेगा, बट छः साल बाद सेंट्रियोल्स खत्म हो जाते हैं, तो इसलिए सेंट्रियोल यहाँ पे क्या होता है, एब्सेंट। बट अगर छ-, बच्चा अभी बच्चा छोटा है बेटा, छः साल से पहले पहले का बच्चा है, तो उसमें आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, सेंट्रियोल भी मिलेगा। बट अडल्ट्स के अंदर फिर सेंट्रियोल क्या हो जाता है, गायब हो जाता है। अब अगर बेटा इस, अ, NEURON के आप, अ, साइटॉन की तरफ जाएंगे तो इस NEURON के साइटॉन में आपको क्या मिलेगा, डेफिनेटली आपको साइटोप्लाज्म मिलेगा। तो ये आपको दिखाई दे रहा है साइटोप्लाज्म यहाँ पे, ठीक है ना। So the cytoplasm of cyton बेटा, जो साइटोप्लाज्म आपको डेंड्राइट्स में मिलेगा, साइटॉन में मिलेगा बेटा, इस साइटोप्लाज्म को हम बोलते हैं न्यूरोप्लाज्म। क्या बोलते हैं, So this cytoplasm is called as neuroplasm बेटा। तो इधर मैं हाईलाइट कर देता इस साइड में। So this is called as neuroplasm, this is called as neuroplasm बेटा। समझ आया ना? अब अगर हम इस साइटोप्लाज्म के अंदर जाते हैं ना, तो इस साइटोप्लाज्म के अंदर बेटा आपको एक स्पेशल स्ट्रक्चर मिलता है which is called as Nissl's granule. तो पहले मैं इसको ड्रॉ करूंगा, फिर मैं बताऊंगा इसके बारे में। तो मान लीजिए मैं इधर ड्रॉ कर देता हूँ बेटा। सो फॉर एग्जाम्पल ये आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है बेटा। यहाँ पे आपको रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी मिलेगा एंड स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी मिलेगा। सो इस एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर बेटा आपको क्या मिलता है, राइबोसोम्स मिलते हैं। ये आप देख सकते हैं राइबोसोम्स बेटा। So this combination of endoplasmic reticulum and ribosome, मतलब ये जो आपको बेटा NEURON के अंदर क्या दिखाई दे रहा है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दिखाई दे रहा है, रफ एंडोप्लाज्मिक लिख देता हूँ मैं बेटा, आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे रफ, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दिखाई दे रहा है, प्लस क्या दिखाई दे रहे हैं, राइबोसोम्स दिखाई दे रहे हैं बेटा, ठीक है ना। So this combination of rough endoplasmic reticulum and ribosome जो कहाँ पे पाया जाता है बेटा, आपके NEURON के अंदर पाया जाता है। This combination is called as Nissl's granule. इसको हम क्या बोलते हैं, ये याद रखना, इसको हम निसल्स ग्रेन्यूल बोलते हैं बिकॉज ये एग्जाम में पूछा गया है। सो अगर आपसे पूछा गया, पूछा जाए निसल ग्रेन्यूल क्या होता है, तो निसल ग्रेन्यूल बेटा कुछ नहीं है, ये कॉम्बिनेशन है बेटा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का एंड राइबोसोम का, या रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एंड राइबोसोम का, जो कहाँ पे पाया जाता है, साइटॉन के अंदर पाया जाता है बेटा। समझ आया ना। और इनका काम क्या होता है बेटा, ये इंट्रासेलुलर प्रोटीन फॉर्मेशन करते हैं, मतलब जो NEURON को प्रोटीन चाहिए ना, इंट्रासेलुलर इंपॉर्टेंट है बेटा यहाँ पे, तो जो NEURON को प्रोटीन चाहिए बेटा, इंट्रासेलुलर प्रोटीन, जो NEURON को अपने लिए प्रोटीन्स बनाने बेटा, वो प्रोटीन उसको कौन बना के देता है, वो उसको निसल्स ग्रेन्यूल बना के देता है, ठीक है। और ये कहाँ मिलता है बेटा आपको, ये आपको मिलता है, अ, साइटॉन में। बट याद रखना साइटॉन के अलावा मैंने बोला था और एक पॉइंट में डेंड्राइट के बारे में ऐड करूंगा, साइटॉन के अलावा बेटा निसल ग्रेन्यूल और कहाँ पे मिल सकता है आपको, वो आपको डेंड्राइट्स में भी मिल सकता है। तो प्लीज़ याद रख लेना, निसल ग्रेन्यूल बेटा डेंड्राइट्स में भी होता है, बाकी सेल ऑर्गेनेलीज डेंड्राइट्स में भी होती है, बट एक्सॉन में बेटा ये सारी चीज़ें नहीं पाई जाती है, but they are present in the cyton as well as in the, uh, cell body बेटा। ये तो क्लियर हो गया। अब और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे रा-, याद रखना है कि अगर आप यहाँ पे पिक्चर क्लियरली देख पा रहे हैं तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है बेटा साइटॉन, साइटॉन के ऊपर आपको दिखाई दे रहा है बेटा साइटॉन का प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक है ना। So the plasma membrane of cyton बेटा इज कॉल्ड एज न्यूरालेमा बेटा, इसको हम क्या बोलते हैं, न्यूरालेमा बोलते हैं। तो मैं इधर हाईलाइट कर देता हूँ इसको भी। सो ये आपको दिखाई दे रहा है बेटा प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऑफ साइटॉन, है ना, इसको हम क्या बोलते हैं, this is called as neurilemma.
इसको हम न्यूरालेमा बोलते हैं। सो इधर हमारा साइटॉन क्या हो जाता है, फिनिश हो जाता है, ठीक है ना। तो साइटॉन के बारे में जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है सारा बता दिया मैंने, जो आपने याद भी रखा। अब नेक्स्ट है एक्सॉन हिलॉक। तो एक्सॉन हिलॉक के बारे में मैंने ऑलरेडी बोला बेटा, एक्सॉन हिलॉक क्या है बेटा, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है किस किस के बीच में, सेल बॉडी एंड एक्सॉन के बीच में। तो वो पॉइंट जहाँ पे सेल बॉडी एंड एक्सॉन आपस में जुड़ रहे हैं बेटा, that point is called as axon hillock. समझ आया ना। तो फिर फाइनली क्या बचा बेटा, फाइनली हमारे पास आता है next part which is called as axon बेटा। तो थोड़ा सा एक्सॉन के बारे में आप पढ़ लीजिए, ठीक है। तो यहाँ तक तो कोई क्लियर, कोई प्रॉब्लम, कोई टेंशन है नहीं, क्लियरिटी सारी चीज़ों में बेटा। अब हम नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं। So the next part is called as axon. तो हमेशा याद रखेंगे बच्चा कि अगर मैं एक NEURON की बात कर रहा हूँ ना, तो एक NEURON के अंदर बेटा आपको क्या मिलते हैं, एक NEURON के अंदर आपको मल्टीपल डेंड्राइट्स मिलती है। There are multiple dendrites present in a neuron. But जब एक्सॉन की बात आती है ना, तो एक NEURON के अंदर बेटा एक्सॉन हमेशा कितने होते हैं, सिंगल एक्सॉन होता है, ठीक है। डेंड्राइट्स बहुत सारी है बट एक्सॉन क्या होते हैं, अगर डेंड्राइट प्रेजेंट, मान लो किसी NEURON में डेंड्राइट है ही नहीं, तो फिर उस चीज़ पे, उस NEURON पे ये चीज़ एप्लीकेबल नहीं है। बट अगर NEURON पे बेटा डेंड्राइट्स है तो डेंड्राइट्स का नंबर बेटा एक्सॉन के कंपैरिजन में हमेशा क्या होता है, ज़्यादा होता है, ठीक है ना। सो अगर इधर आप ऐड करना चाहते हैं तो एक्सॉन के बारे में आप याद रखेंगे बच्चा कि एक्सॉन जो होता है, इधर मैं ऐड कर देता हूँ पहला पॉइंट, ठीक है ना। सो एक्सॉन जो होता है बेटा, एक्सॉन सिंगल लॉन्ग प्रोसेस होते हैं। एक्सॉन क्या होती है बेटा, सिंगल लॉन्ग प्रोसेस होते हैं, सिंगल लॉन्ग प्रोसेस होते हैं। मतलब डेंड्राइट के कंपैरिजन में एक्सॉन बेटा लंबा होता है। इसका एक्सेप्शन भी अब हम आगे देखें, बट नॉर्मल NEURONS के अंदर डेंड्राइट्स छोटी होती है एंड एक्सॉन्स क्या होते हैं बेटा, कंपेरेटिवली साइज में उससे बड़े होते हैं, ठीक है। तो ये सिंगल लॉन्ग प्रोसेस होती है जो कहाँ से बनती है बेटा, जो उसका जन्म एक्सॉन हिलॉक से होता है, ठीक है। अब अगर आप इधर और एक चीज़ देखेंगे बेटा, मैं कलर कर देता हूँ, जैसे हमने ऊपर देखा था ना साइटोप्लाज्म ऑफ साइटॉन, तो ऑफकोर्स बेटा आपको एक्सॉन में भी साइटोप्लाज्म मिलेगा। तो ये आपको दिख रहा है बेटा एक्सॉन का साइटोप्लाज्म है, यहाँ, यहाँ से ऐसे, ये इधर से दिखाई दे रहा है बेटा इसका साइटोप्लाज्म, है ना। सो याद रखेंगे एक्सॉन के साइटोप्लाज्म के लिए बेटा हम वर्ड यूज करते हैं, इधर ही मैं ऐड कर देता हूँ, the cytoplasm of axon is called as axoplasm बेटा, इसको हम एक्सोप्लाज्म बोलते हैं। एंड ये इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना है, इसमें निसल ग्रेन्यूल्स नहीं होते हैं, निसल ग्रेन्यूल्स एब्सेंट होते हैं बेटा, ठीक है। अब जैसे आप एक्सॉन से नीचे आएंगे तो आपको एक्सॉन का डिस्टल एंड दिखाई दे रहा है बेटा। So this distal end of axon is called as axon terminal. और इस एक्सॉन टर्मिनल में बेटा आपको क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ पे छोटे छोटे पैकेट्स दिखाई दे रहे हैं। These packets are called as terminal arborizations और they are also called as pre synaptic knobs बेटा। सो अगर मैं एक प्री साइनेप्टिक नॉब को बाहर निकालूंगा, इसको यहाँ पे ड्रॉ करूंगा, तो ये आपको ऐसे दिखाई देगा। ये आपको दिखाई देगा बेटा एक्सॉन टर्मिनल ऐसे, फिर ये दिखाई दे रहा है बेटा आपको प्री साइनेप्टिक नॉब ऐसे, ठीक है ना। तो ये एक्चुअल में ऐसे दिखते हैं बेटा, क्लियर है। तो this is called as pre synaptic. तो प्री साइनेप्टिक नॉब के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या याद रखना है, प्री साइनेप्टिक नॉब। तो याद रखना बेटा प्री साइनेप्टिक नॉब किससे बनता है, ये एक्सॉन से बनता है बेटा। तो प्री साइनेप्टिक नॉब किसका हिस्सा होता है, एक्सॉन का हिस्सा होता है। अगर आप प्री साइनेप्टिक नॉब के अंदर जाएंगे ना तो आपको प्री साइनेप्टिक नॉब में बेटा छोटे छोटे पैकेट्स मिलते हैं, ऐसे ऐसे हजारों पैकेट्स मिलेंगे बेटा। So these packets are called as, इधर मैं हाईलाइट कर दूं, they are called as synaptic vesicles बेटा, they are called as synaptic vesicles. और इन साइनेप्टिक वेसिकल्स के अंदर इंपॉर्टेंट चीज़ होती है बेटा जो मैं ऐसे हाईलाइट कर रहा हूँ, and these things are called as neurotransmitters. अब ये न्यूरोट्रांसमीटर का फंक्शन क्या है, साइनेप्स क्या है, वो सारी चीज़ें हम बाद में पढ़ेंगे, बट अभी इतना याद रख लीजिए बेटा कि एक NEURON के पास जब सिग्नल आता है तो सिग्नल आता है बेटा डेंड्राइट से, फिर सिग्नल जाता है सेल बॉडी पे, सेल बॉडी से सिग्नल जाता है बेटा कहाँ पे, एक्सॉन पे, एक्सॉन से जाता है एक्सॉन टर्म, और फिर सिग्नल निकलता है बेटा NEURON से कहाँ से, एक्सॉन टर्मिनल से। यानी एक्सॉन टर्मिनल जो है, अगर मैं यहाँ पे हाईलाइट कर देता हूँ, तो जैसे मैंने बेटा डेंड्राइट के बारे में क्या लिखा था, इनपुट रीजन बेटा, तो याद रखेंगे आपके अंदर बेटा NEURON में जो आउटपुट रीजन होता है जहाँ से नर्व इंपल्स ट्रांसफ़र होगा दूसरे NEURON पे या मसल पे ट्रांसफ़र होगा बेटा, that region is called as axon terminal और प्री साइनेप्टिक नॉब। तो ये आपके हो गया बेटा एक्सॉन, डेंड्राइट, NEURON या इसका पूरा स्ट्रक्चर कंप्लीट, ठीक है ना। अब कभी-कभी बेटा हम क्लासिफिकेशन में पढ़ते हैं न्यूरॉन्स दो टाइप के होते हैं, myelinated neuron and non myelinated neuron. तो उसमें आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जैसे फॉर एग्जाम्पल बेटा अगर इस NEURON पे बेटा ओलिगोडेंड्रोसाइट है, जैसे ये ना ओलिगोडेंड्रोसाइट दिख रही है बेटा, ऐसे मैं बना लेता हूँ, तो ये एक ओलिगोडेंड्रोसाइट हो गया, ये और एक ओलिगोडेंड्रोसाइट हो गया, या श्वान सेल कोई एक मान लीजिए आप, हाँ? तो ये सेल्स आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। सो that means बेटा point A, point B, point C, point D, यहाँ पे माइलिन शीथ होगा ना। सो ऐसे न्यूरॉन्स बेटा जिनके एक्सॉन के ऊपर आपको सेल मिलेगा और सेल की वजह से माइलिन शीथ मिलेगा, ऐसे NEURON को मैं माइलिनेटेड NEURON बोलूँगा। लेकिन अगर ये नहीं मिल रही है तो ऑटोमेटिकली फिर NEURON क्या कहलाएगा, नॉन माइलिनेटेड। लेकिन अगर आप ध्यान से देखेंगे ना बेटा, माइलिनेटेड न्यूरॉन्स के अंदर ए एंड बी के बीच में आपको गैप दिखाई दे रही है, ये देखिए गैप दिखाई दे रहा है, बी एंड सी के बीच में गैप दिखाई दे रहा है, सी एंड डी के बीच में गैप दिखाई दे रहा है। तो इन गैप्स को हम क्या बोलते हैं, they are called as nodes of Ranvier बेटा। तो अगर आपसे कोई पूछे नोड ऑफ रेनवियर किस NEURON में पाया जाता है, सो नोड ऑफ रेनवियर बेटा मेडुलेटेड और माइलिनेटेड न्यूरॉन्स में पाया जाता है। समझ गए?
सो ये यहाँ पे आपकी NEURON का स्ट्रक्चर कंप्लीट होता है। तो अगर आप बेटा इसके इंटरनल स्ट्रक्चर को प्रॉपर तरीके से देखना चाहते हैं तो इधर आपको थोड़ा आइडिया लगेगा। तो ये आपको दिखाई दे ब्रांचेड स्ट्रक्चर्स, तो ये डेंड्राइट्स हो गई है ना। ये आपको दिखाई दे रहा है plasma membrane called as neurilemma बेटा, ठीक है। अच्छा ये याद रखेंगे बेटा, एक्सॉन के प्लाज्मा मेम्ब्रेन को हम क्या बोलते हैं, एक्सोलेमा बोलते हैं। एक्सॉन के प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्या बोलते हैं बेटा, एक्सोलेमा बोलते हैं, एक्सोलेमा बोलते हैं। चलिए, तो ये आपको न्यूरालेमा दिखाई दे रहा है, फिर अंदर से आपको साइटोप्लाज्म दिखाई दे रहा है which is called as, uh, neuroplasm. ये दिखाई दे रहा है न्यूक्लियस, है ना, सॉरी ये दिखाई दे रहा है न्यूक्लियस, और न्यूक्लियस के आसपास क्या दिखाई दे रहा है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। और कौन सा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, रफ। सो अगर ये रफ है तो that mean इसमें बेटा राइबोसोम भी मिलेगा, इसको हम निसल ग्रेन्यूल बोलेंगे। इसके अलावा स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दिखाई दे रहा है, माइटोकॉन्ड्रियाज दिखाई दे रहे हैं, गोल्जी अपरेटस दिखाई दे रहा है, ये छोटे छोटे पैकेट्स है बेटा जिनको हम लाइसोसोम्स बोलते हैं, लाइसोसोम्स दिखाई दे रहे हैं, एंड डैश एंड डैश, ठीक है ना। फिर यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है एक्सॉन हिलॉक, और फिर नीचे क्या दिखाई एक्सॉन। और ध्यान से देख लो बेटा एक्सॉन के ऊपर कौन आया, माइलिन। तो मतलब ये NEURON कैसा है, माइलिनेटेड है। प्रॉपर पिक्चर देखना चाहते हो तो इस पिक्चर को ज़रा ध्यान से देखें। सो ये आपको दिखाई दे रहा है NEURON का डिटेल्ड स्ट्रक्चर बेटा, ठीक है। सो इसमें आपको ये क्या दिखाई दे रहा है, ये है dendrite, this is dendrite, this is dendrite, ये सब डेंड्राइट्स है बेटा, है ना। अब यहाँ पे दो वर्ड लिखे हैं, वो मैं अभी एक्सप्लेन नहीं करूंगा, वो हम बाद में देखेंगे बेटा, फिर मैं उस दिन ये पिक्चर अगेन आपको दिखाऊंगा। एक लिखा है बेटा यहाँ पे एक्सोडेंड्राइटिक साइनेप्स, ठीक है ना, और एक लिखा था बेटा एक्सोसोमैटिक साइनेप्स। अब ये क्या है इसको मैं अभी एक्सप्लेन नहीं करूंगा, बट बाकी चीज़ें आप देख लीजिए। सो ये आपको न्यूक्लियस दिखाई दे रहा है, ये आपको एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दिखाई दे रहा है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे आपको बेटा राइबोसोम, ये राइबोसोम है, ये राइबोसोम है। सो इसको हम क्या बोलेंगे, निसल्स बॉडी और निसल्स ग्रेन्यूल बोलेंगे। इसके अलावा आपको बेटा राइबोसोम्स यहाँ पे भी दिखाई दे रहे हैं फ्री फॉर्म में, गोल्जी अपरेटस दिखाई दे रहा है आपको, ठीक है ना, न्यूक्लियोलस दिखाई दे रहा है, मेम्ब्रेन दिखाई दे रहा है, जिस मेम्ब्रेन को हम क्या बोलते हैं, न्यूरोलेमा बोलते हैं बेटा। और अंदर से क्या दिखाई दे रहा है, माइक्रोट्यूबुल्स दिखाई दे रहा है, ठीक है। इसके अलावा स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी दिखाई दे रहा है, और बाद में यहाँ पे दिखाई दे रहा है एक्सॉन हिलॉक। और फिर एक्सॉन हिलॉक से क्या बना है, ध्यान से देखिए, ये एक्सॉन बना बेटा, है ना। और एक्सॉन के ऊपर आपको क्या दिखाई दे रहा है बेटा, शिवॉन सेल्स दिखाई दे रही है, दिख रही है ना। और जहाँ जहाँ पे आपको शिवान सेल दिखाई दे रहा है वहाँ पे बीच में खाली जगह दिखाई दे रही है, इस खाली जगह को हम क्या बोलते हैं, नोड ऑफ रेनवेयर बोलते हैं। जैसे हम बैक साइड में आए तो हमको यहाँ पे क्या मिल रहा है बेटा, एक्सॉन टर्मिनल मिल रहा है। फिर आपको एक्सॉन टर्मिनल से क्या मिल रहा है बेटा, प्री साइनेप्टिक नॉब्स मिल रही है बेटा, समझ आया। सो यहाँ पे हमने एक साइनेप्टिक नॉब को बाहर निकाला, so this is pre synaptic knob, इसके अंदर साइनेप्टिक वेसिकल्स दिखाई दे रही है आपको, जो क्या रिलीज कर रहे हैं बेटा, न्यूरोट्रांसमीटर को रिलीज कर रहे हैं। तो इस चीज़ को हम बाद में अगेन पढ़ेंगे, साइनेप्स क्या है, साइनेप्सिस के Types क्या है, बट अभी थोड़ा सा जनरल स्ट्रक्चर आप इसका याद रखिए बेटा। क्लियर हो गया ये?
ये समझ आया ना? अब हम आगे बढ़ते हैं बेटा। सो अब नेक्स्ट पार्ट में हम क्या करते हैं, चलो इसी में फिनिश कर देता हूँ मैं जल्दी जल्दी। अब हम न्यूरॉन्स के Types पढ़ते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपको यहाँ पे पहला पिक्चर दिखाई दे रहा है ना, this neuron is called as unipolar neuron. अगर आप देख भी सकते हैं बेटा, ऊपर लिखा हुआ यूनिपोलर। यूनिपोलर NEURON का मतलब क्या होता है बेटा, इसमें सिंगल प्रोसेस पाया जाता है। सिंगल प्रोसेस का मतलब ये हुआ कि इसमें बेटा यहाँ पे आपको डेंड्राइट नहीं दिखाई दे रहा है, बट एक्सॉन दिखाई दे रहा है। तो ऐसा NEURON जिसमें डेंड्राइट्स नहीं होती है, जिसमें खाली एक्सॉन होता है बेटा, ऐसे NEURON को हम क्या बोलते हैं, यूनिपोलर बोलते हैं, ठीक है ना। तो इनमें ओनली क्या मिलता है बेटा, एक्सॉन मिलता है, ठीक है, सिंगल प्रोसेस। और वो जनरली क्या होता है बेटा, जनरली एक्सॉन होता है। एग्जाम के लिए याद रखना ये कहाँ पे मिलते हैं बेटा, ये आपको मिलते हैं इनवर्टिब्रेट्स में एंड वर्टिब्रेट एम्ब्रियो में बेटा। बाइपोलर NEURON में आपको दो प्रोसेस दिखाई दे रहे हैं क्लियरली बेटा, ठीक है ना। आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है डेंड्राइट और यहाँ पे दिखाई दे रहा है एक्सॉन, तो दो प्रोसेसेस मिल रही है। तो ऐसे न्यूरॉन्स को हम क्या बोलते हैं बेटा, बाइपोलर बोलते हैं, ठीक है ना। सो साइटॉन के ऊपर दो प्रोसेसेस पाई जाती है, Cyton bears two processes from two ends बेटा, ठीक है, ऑफ सेल बॉडी। तो सेल बॉडी के दो साइड में बेटा आपको दो प्रोसेसेस मिलती है, ठीक है। तो उसमें से ऑफकोर्स बेटा एक क्या होगा, एक एक्सॉन होगा, जैसे फॉर एग्जांपल ये डेंड्रॉन है और ये क्या है बेटा, ये एक्सॉन है। So one is dendron and one is axon. तो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्या है बेटा, ये कहाँ मिलता है बेटा, ये आपको मिलता है रेटिना ऑफ आई में, रेटिना ऑफ आई में देखने को मिलता है, इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए बेटा। ऑलिफैक्टरी सेल्स में देखने को मिलता है, ऑलिफैक्टरी सेल्स में देखने को मिलता है। नेक्स्ट है बेटा सूडो यूनिपोलर NEURON, ये थोड़ा समझना। देखिए ये आपको दिखाई दे रहा है साइटॉन, साइटॉन से निकला एक प्रोसेस बेटा, तो इसके बेसिस पे ये क्या बन गया, यूनिपोलर, है ना। अगर NEURON ऐसा है बेटा जिसमें डेंड्राइट है ही नहीं, खाली एक प्रोसेस है, ऐसे NEURON को हम क्या बोलते थे, यूनिपोलर। इसमें बेटा डेंड्राइट कोई भी नहीं है, एक प्रोसेस है ना, इसको हम क्या बोलेंगे, यूनिपोलर। बट जैसे ही प्रोसेस बाहर आया ना, इसने दो पार्ट्स में डिवाइड किया बेटा। ये छोटी वाली पार्ट जो आपको दिखाई दे रहा है बेटा, this is called as axon, और ये जो बड़ा वाला पार्ट दिखाई दे रहा है this is called as dendron. Normally बेटा एक NEURON के अंदर एक्सॉन बड़ा होता है एंड डेंड्रॉन छोटा होता है, बट सूडो यूनिपोलर NEURON में उल्टा है, इनका एक्सॉन छोटा है बेटा और इनका डेंड्रॉन बड़ा है। सो ये आपको एक्सॉन मिल रहा है, ये आपको डेंड्रॉन मिल रहा है, बट प्रोसेस तो एक ही निकली ना यहाँ से बेटा। सो ऑल्दो ये लगते हैं हमको यूनिपोलर, बट यूनिपोलर नहीं होते हैं बेटा, बिकॉज इनमें एक्सॉन भी होता है, इनमें डेंड्रॉन भी होता है। Such neurons are called as pseudo unipolar neurons बेटा। तो ये एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट, एग्जाम में पूछा जाता है। सो सूडो यूनिपोलर के बारे में क्या याद रखेंगे बेटा, साइटॉन के पास सिंगल प्रोसेस होती है, साइटॉन बियर्स सिंगल प्रोसेस, ठीक है, विच बाइफर्केट्स, जो बाद में बेटा डिवाइड होती है किसमें, डेंड्रॉन एंड एक्सॉन में। और याद रखेंगे बेटा हमारी बॉडी में जो सेंसरी रिसेप्टर्स होते हैं, ठीक है, सेंसरी रिसेप्टर्स एग्जाम्पल होते हैं बेटा किसके, हमारी बॉडी में जितने भी सेंसरी रिसेप्टर्स है except retina and except olfactory receptors बेटा, वो सब के सब क्या होते हैं बेटा, वो सूडो यूनिपोलर होते हैं। समझ आया ना। एंड लास्ट में बेटा मल्टीपोलर बच गए, ये आप समझ गए। इसमें साइटॉन में मेनी प्रोसेसेस है, एक्सॉन एक है बेटा, मतलब डेंड्राइट्स बहुत सारी है और एक्सॉन एक है बेटा, इनको हम क्या बोलते हैं, मल्टीपोलर। और ये कहाँ देखने को मिलते हैं बेटा, ये आपको मिलेंगे सेरेब्रल कॉर्टेक्स में, ठीक है, क्लियर हो गया। सो अब इसके अलावा बेटा और एक पार्ट बचता है जिसमें हम पढ़ेंगे बेटा, अ, सेंसरी एंड मोटर NEURON, वो मैं कल बता दूंगा बिकॉज मेमोरी जल्दी जल्दी फिनिश हो जाता है, तो वो पोर्शन हम कल कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। खुदा।